संबंधित होगा।
भारतीय जनता पार्टी में सबका साथ, सबका विकास और सबका विश्वास के हिसाब से काम किया गया।
इतनी सपा सरकार में नौकरियां मिली हैं, अगर भाजपा सरकार अगर इतनी नौकरियां मिली हैं तो बताएं।
सरकार में लग रहा है आपको कि वैकेंसी हो रही है, रोजगार मिल रहा है?
साढ़े चार लाख नौकरियां दी गई हैं अभी तक।
भाजपा सरकार सिर्फ बलात्कार, बेरोजगारी और सिर्फ लूट घसोट है और कुछ भी नहीं है।
जनता को भी तो थोड़ा जागरूक होना पड़ेगा। आप कह रहे हैं कि प्रधान कौन है हमें मालूम नहीं है। नौकरियां जो है, रोजगार दरअसल पूरी तरीके से दम तोड़ चुका है, लंगड़ा हो चुका है। अरे आंकड़े तो फाइलों में बड़े गुलाबी हैं भाई साहब, उसमें क्या जाना, वहां क्या जाना, वहां क्या बातें कर रही। जमीन की बात करिए, जमीन पर दरअसल क्या हाल है, जमीन पर क्या हाल है? ठीक है, इन लोगों को नौकरी क्यों नहीं मिल पाई जो लोग कह रहे हैं कि हमें नौकरी नहीं मिली, रोजगार नहीं मिला?
लायक जो जिस लायक
अच्छा, लायक नहीं है, जनता लायक नहीं है। आप समझ लीजिए, जब वोट की बात आती है तब आप लायक हैं, लेकिन जब वोट नहीं है, जब बात खत्म, तो फिर आप नालायक।
खाद की इतनी दिक्कत है, किसान खड़े हैं पूछ बारह सौ की खाद थी, चौदह सौ सत्तर की आ रही है।
ये सब जो सड़कें हैं किसकी है? कहाँ हुआ? मोहम्मदाबाद जाती है तो गाड़ी नाच के जाता। मनरेगा सुन के कांग्रेस वालों की आंखें चमक गई, वो कह रहे हैं कि हमारे काम कहाँ गिनवा रहे हैं आप। अपना दल के नेताजी कह रहे हैं कि 18 साल की उम्र क्रॉस कर गए और हमारी सरकार में आके जवान हो गए, अब नौकरी नहीं मिली तो हमारी गलती क्या है भैया? नमस्कार, News World India के खास कार्यक्रम mahul garam hi में आपका स्वागत है। आज हम लोग अपनी चुनावी यात्रा के दौरान आ चुके हैं फर्रुखाबाद की सदर विधानसभा क्षेत्र में। फर्रुखाबाद दरअसल कई चीजों के लिए मशहूर है, लेकिन हाँ, अगर आप आलू की कोई सब्जी खा रहे हैं या चिप्स भी खा रहे हैं तो बहुत ज्यादा मुमकिन है कि वो यहीं का हो। फर्रुखाबाद में आज ये सदर विधानसभा क्षेत्र है, जहां राजन नगला एक गांव है, वहां हम लोग मौजूद हैं। यहां हमारे साथ सम्मानित जनता भी मौजूद है, इसके साथ ही सम्मानित नेतागण भी मौजूद है। जनता के सवाल होंगे और नेताओं के उस पर जवाब होंगे। यहाँ पर समस्या के साथ साथ समाधान पर भी चर्चा होगी। सबसे पहले आपका सभी से तारुफ करा देता हूं जितने मेहमान हमारे साथ मौजूद हैं। मैं चाहूंगा कि सभी लोग अपना जो परिचय है वो स्वयं दें। आप बताइएगा।
शशांक शेखर मिश्रा नाम है, भारतीय जनता पार्टी युवा मोर्चा, मोर्चा का क्षेत्रीय मंत्री हूँ, कानपुर बुंदेलखंड क्षेत्र।
कुल जमा बात, सत्ता की चाबी लेकर आप ही जो है विराजमान है। ठीक है, आप बताइए।
सुरजीत सिंह कटियार, राष्ट्रीय सचिव अपना दल एस युवा मंच, सुरजीत सिंह कटियार।
ठीक है, बहुत बढ़िया, स्वागत है आपका हमारे कार्यक्रम में। जी, आप परिचय दीजिएगा।
जी, विजय यादव, महानगर अध्यक्ष, समाजवादी पार्टी फर्रुखाबाद।
ठीक है, मुख्य विपक्ष का चेहरा है, आप जी अपना परिचय दीजिएगा।
मैं भानु चतुर्वेदी, जिला कांग्रेस कमेटी फर्रुखाबाद।
ठीक है भानु जी, आपका भी बहुत बहुत स्वागत है हमारे कार्यक्रम में। ये हमारे साथ जनता मौजूद है। कार्यक्रम शुरू होने से पहले एक बार जोरदार तालियां हो जाए इस कार्यक्रम के लिए। हमारे साथ नेता भी मौजूद रहेंगे। सबसे पहला सवाल सत्ता में बैठे लोगों से होगा। सबसे पहला सवाल आपसे ये रहेगा कि इस विधानसभा क्षेत्र में आपके द्वारा क्या-क्या वो काम किए गए, पांच पॉइंट में समझाने की कोशिश कीजिएगा कि जिसके चलते आपको लगता हो कि आप एक बार फिर जो है सत्ता में वापसी करने वाले हैं।
जी, एक तो मुख्य चीज़ थी जो अभी रोड पर अपने जो फतेहगढ़ से फर्रुखाबाद रोड थी उस पर खूनी खंभे कहे जाते तो बीच में रोड थे जिस पे लोगों का एक्सीडेंट होता था। हमारे शहर के विधायक ने उन खूनी खंभों को हटाने का काम किया है। अभी तक फर्रुखाबाद में ओवरब्रिज कई सालों से अंदर सरकार रही, कोई भी ओवरब्रिज नहीं बना, तो पहली बार है कि अपने और भोलेपुर में जो जाम की समस्या होती थी वहाँ पर ओवरब्रिज बनाने का काम किया गया है। अभी तक क्या था कि
ये तो कई सालों से बन ही रहा है, बनता ही चला जा रहा है, जाम तो और ज्यादा लगता जा रहा है उसकी वजह से।
भोलेपुर में भोलेपुर में ओवरब्रिज बन रहा है।
पूर्ण कब होगा?
भोलेपुर में भारतीय जनता पार्टी की सरकार आने के बाद ओवरब्रिज पास हुआ है और उसके बाद ओवरब्रिज का निर्माण हो रहा है।
उसके बाद एक समस्या रहती थी कि बिजली की, पूर्व में सरकारें थी तो वो अपने गृह क्षेत्र में बिजली दी जाती थी। भारतीय जनता पार्टी सरकार बनने के बाद लगातार बिजली जो है शहरी क्षेत्र से लेकर 24 घंटे, गाँव क्षेत्र में 20 घंटे, 18 घंटे बिजली दी जा रही है। ऐसे तमाम चीज़ें हैं और जो जाम लगता था उसके लिए प्रॉपर व्यवस्था की गई है, कानून व्यवस्था में सुधार किया गया है। और एक सबसे बड़ा जो हमारी सरकार का कार्य हो रहा है, ओडीएफ का जो शौचालय योजना चल रही है, जिसके अंतर्गत प्रत्येक ग्राम में, गाँव में शौचालय योजना कही है।
ठीक है, जनता के साथ इसको वेरीफाई भी करेंगे दरअसल कि कितनी बातें सच कही गई और कितनी बातें गलत कही गई। लेकिन इसके साथ एक और सवाल है, जब हम फर्रुखाबाद घूम रहे थे, जगह जगह जा रहे थे, तो बताया गया कि पौराणिक चीजें, पुरातत्व काल की चीजें बहुत सारी यहाँ पर जिनको जीर्णोद्धार की जरूरत थी, लेकिन उनका वो हो नहीं पा रहा। आपकी सरकार आई, दीपोत्सव हो रहा है वहां पर अयोध्या में, हर चीज बेहतर हो रही है, संस्कृति को और ज्यादा बढ़ावा देने के काम हो रहे हैं, लेकिन फर्रुखाबाद क्यों पिछड़ा हुआ है?
मैं बताना चाहूँगा जानकारी के लिए, एक गुड़गांव देवी मंदिर है, अपना प्राचीन और ऐतिहासिक मंदिर है। हमारे सदर विधायक के द्वारा एक निधि 50 लाख रुपए उसमें दिया गया था, जो गुड़गांव मंदिर का जीर्णोद्धार जीर्णोद्धार करके उसमें और अच्छा बनाने का कार्य किया जा रहा था। हमारे अमृतपुर विधानसभा क्षेत्र के विधायक जी हैं, जो संकिसा क्षेत्र आता है, जो अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर जिसकी पहचान है, उसको भी लगातार बढ़ाने के लिए, उसकी पहचान विश्व पटल पर लाने के लिए निरंतर प्रयास किए जा रहे हैं। वो सब अपने अपने स्तर से अपने विधायक निधि से किया जा रहा है। और पूर्व में अभी फर्रुखाबाद में अपने मुख्यमंत्री माननीय योगी आदित्यनाथ जी आए थे, तो उन्होंने भी आश्वस्त किया है कि जैसे श्रावस्ती, बहराइच और जो बौद्ध धर्म स्थली हैं, उन सबसे संकिसा को जोड़ने का काम किया जाएगा।
ठीक है, आप कह रहे हैं कि काम हुआ है, लेकिन दरअसल जनता कह रही है कि काम शायद नहीं दिख रहा उनको। ठीक है, आप मुख्य विपक्ष का चेहरा है, इसलिए आपसे विजय जी आपके पास आऊंगा, ये जानने की कोशिश करूंगा। इन्होंने अपने पांच पॉइंट गिना दिए, आप थे पहले यहाँ पर सत्ता में, आप सत्ता से गए तो कहीं ना कहीं कुछ कमी रह गई होगी, लेकिन आप फिर से सत्ता की वापसी के लिए आप क्या समझते हैं कि इनके कामों से बेहतर काम आप कर पाएंगे?
पहली बात तो ये कि जब हम लोग गए तो कोई कमी नहीं रही थी। uttar pradesh में समाजवादी पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष श्री अखिलेश यादव जी ने शायद इतना काम किया कि आज मुझ भाजपा के लोग, कांग्रेस के लोग, हर व्यक्ति भी ये कहता है कि साहब अखिलेश जी के काम में कोई कमी नहीं रही। हम लोग गए हैं वो इस वजह से क्योंकि 2014 में कहीं ना कहीं लोगों को गुमराह कर दिया था, उन्हें विकास के पथ से भटका दिया था, इस वजह से मेरी सरकार गई। ना पहले कोई काम में कमी रही थी। और अगर फर्रुखाबाद की आप बात करिए तो फर्रुखाबाद में आप देखिए कि अगर फर्रुखाबाद में एक रोड आपको सही दिखेगी तो वो समाजवादी पार्टी की सरकार के समय बनाई गई थी। बाकी आप किसी भी तरफ चले जाइए, चाहे कायमगंज जाए,
मतलब आपकी सरकार में भी कुछ रोडें रह गई थी जो गड्ढे गड्ढे से लैस थी। हाँ।
हमारे समय सारी रोड बनी थी, उसके बाद कोई रोड नहीं बनी। और जो एक रोड अभी भी जो है दिख रही है, जो जो रोड दिख रही है जहाँ से अभी आप आए होंगे, तो वो भी जो है समाजवादी पार्टी के समय वो रोड बनाई गई थी। बाकी तो आप समझिए कि सारी रोडों में गड्ढे हो गए हैं। आप किसी भी तरफ चले जाइए फर्रुखाबाद में, कहीं कोई विकास डेवलपमेंट कहीं कोई नहीं दिख रहा है।
नहीं, ये सड़क पे गड्ढे या गड्ढों में सड़क, ये मुख्य समस्या समस्या यहाँ की मालूम पड़ती है, क्योंकि कहीं भी जाते हैं तो अक्सर ये चीज़ देखने को मिलती है कि सड़कों का बहुत बुरा हाल है। इसके साथ ही आपको विजय जी नहीं लगता कि कुछ चीज़ें ऐसी हैं जहां पर आप फंस जाते हैं? लोग सब, जब बात की हमने फर्रुखाबाद के तमाम लोगों से, तो लोगों ने कहा कि आप अयोध्या देख रहे हैं, दीपोत्सव देख रहे हैं, जब सपा का काल था, सपा शासन जब था, तब सैफई महोत्सव होता था, अब देखिए दीपोत्सव हो रहा है, तो इससे कहीं नुकसान तो नहीं होता इन चीज़ों से आपको?
देखिए, ऐसा नहीं है, ये लोग तो सिर्फ जो है केवल भटकाने की बात, ये जो हिंदू मुसलमान की बात। अब आप देखिए कि अभी आज की बात मैं आपको बता रहा हूँ कि एक जगह हम बैठे हुए थे तो वहाँ बातचीत चर्चा हो रही थी कि साहब जो है लोकल के जो विधायक हैं वो इस बात की चर्चा करते हैं कि साहब मोदी जी का क्रेज कितना हो रहा है, केदारनाथ में जाकर वो बैठ गए तो उसका फ़र्क कितना पड़ेगा, अगर वहाँ दीपक जलाए जा रहे हैं तो जनता पे फ़र्क कितना पड़ेगा। इस तरह की बातें हो रही हैं कि विधायक स्वयं इस बात को कोई काम करने की सोच ही नहीं है। वो इस बात की बात रखते हैं, आधार रखते हैं कि अगर जो है दीपावली पे दीपक जलाए गए तो उसका कितना फ़र्क है, अगर वो केदारनाथ में बैठे जाके तो उसका कितना फ़र्क पड़ेगा। इन सब बातों को लेकर आप समझिए कि कौन ऊपर से ही नीचे काम करने की सोच नहीं।
अच्छा, आपका कहने का कुल मतलब यह है कि जो लहर है उसकी वजह से स्थानीय नेता कुछ काम ही नहीं करते, वो उन्हीं के भरोसे बैठे हुए हैं।
लहर नहीं है, लहर नहीं है, केवल इस बात का मामला रहता है कि केवल जनता को कैसे गुमराह किया जाए। अब कितना मामला रह गया है, कितना योगी जी का मामला रह गया है, कितना मोदी जी का मामला रह गया, कहाँ कहाँ पे मामला रह गया, वोट मिल पाएगा कि नहीं मिल पाएगा। चार वर्ष से पाँच वर्ष से यही हो रहा है। और मेरी समझ में जो अभी आप कह रहे थे कि खंबे हटा दिए गए, आज भी हम तो कल भी निकलते हैं, यहाँ की जनता भी खड़ी है, आप पता कर लीजिए कि खंबे हटे हैं कि नहीं हटे हटे। विधायक का ये सब काम नहीं है कि खंबा हटवा दिया, पोल हटवा दिए, हैंडपम्प लगवा दिए। अभी मैंने पढ़ देखा भी था, एक विज्ञप्ति दी थी विधायक जी ने यहाँ के, उसमें सब यही काम दिए गए थे। तो ये सब काम तो प्रधान के भी हैं, तो विधायक और प्रधान में क्या अंतर रह गया?
ठीक है, आप कह रहे हैं कि विधायक जी जो काम कर रहे हैं दरअसल वो तो प्रधान के काम भी होते हैं, वो प्रधान भी कराता है। जनता के पास आएंगे, लेकिन एक एक वर्जन कंप्लीट कर लेते हैं सभी से। कांग्रेस पे आते हैं। कांग्रेस की बात करूं तो दरअसल ऐसा है कि अभी से कुछ समय पहले तक कुछ भी नजर नहीं आ रहा था, लेकिन प्रियंका गांधी आई, एकदम एक लहर से आई, तूफान से आया। प्रियंका गांधी में अपना पर्सनल परसेप्शन है कि प्रियंका गांधी कांग्रेस में सबसे ज्यादा भीड़ जुटाऊ नेता है, लेकिन आपको नहीं लगता कि थोड़ी सी देर कर दी आते आते? ये काम अगर वो पांच साल से लगातार निरंतर करती आती तो शायद और ज्यादा फायदा हो सकता था। अब समय कम है, तीन चार महीने में चुनाव होने को है, तो आपको नहीं लगता कि समय कम है, प्रियंका गांधी जी ने थोड़ी देर कर दी पार्टी को दोबारा से जीवित करने में?
बिल्कुल नहीं, प्रियंका गांधी जी बराबर क्षेत्र में थी, बराबर जनता के साथ में थी। जो अब दिख रहा है वो जनता का रुझान आना शुरू हो गया है, इसलिए वो दिख रही हैं। इससे पहले आप लोग भी कवरेज नहीं दे रहे थे। जब आप लोगों ने देखा कि कांग्रेस दोबारा वापसी कर रही है तो आप लोग कवरेज दे रहे हैं। आप दिखा रहे हैं प्रियंका गांधी जी एक्टिव हैं। कांग्रेस तो लगातार एक्टिव रही। कोविड के समय में ले लीजिए और किसी समय ले लीजिए, कांग्रेस ही ज़मीन पे है, बाकी कोई नहीं है। बाकी तो हिंदू मुस्लिम मंदिर मस्जिद इसी की राजनीति हो रही है।
अच्छा ठीक है भानु जी, एक और चीज़ है, लोग ये भी कह रहे हैं कि आप जो है दरअसल बीजेपी का उतना नुकसान नहीं करेंगे जितना आप समाजवादी पार्टी का नुकसान कर देंगे, जितना बाकी अन्य दलों का नुकसान कर देंगे। बीजेपी का कम करेंगे, आपस में ज्यादा आप नुकसान कर बैठेंगे।
देखिए, कांग्रेस किसी के नुकसान के ऊपर नहीं रहती है। कांग्रेस अपना और अपनी जनता का फ़ायदा देखती है।
हम जनता के साथ हैं, हम किसी भी पार्टी का नुकसान नहीं कर रहे हैं, हम किसी भी दल का कोई ना सपोर्ट कर रहे हैं ना नुकसान कर रहे हैं। हम अपने आप को लेके, अपनी जनता के लेके काम करेंगे और हमारी पार्टी सिर्फ और सिर्फ विकास के मुद्दों में बात होगी।
ठीक है, विकास के मुद्दों पर तो वो लोग भी लड़ लेते हैं, वो कहते हैं कि हमने ज़्यादा विकास किया अपने शासन में, वो कहते हैं हमने ज़्यादा विकास किया। आपकी बात करूं तो आप जो है भावनात्मक कार्ड ज़्यादा खेल रहे हैं। आप प्रियंका गांधी जी जो है हाथरस पहुंच रही हैं, लखीमपुर खीरी पहुंच रही हैं, आगरा पहुंच रही हैं, तमाम जगहों पर जा रही हैं जहां पर वो भावनात्मक अटैचमेंट या कनेक्शन बिल्ड करने की कोशिश कर रही हैं। आपको लगता है ये चीज़ काम कर जाएगी?
कांग्रेस शुरुआत से भावात्मक ही है, हम लोग तो शुरुआत से जनता से जुड़े हुए हैं, हमको क्यों नहीं जाने दिया जाता था, हर जगह क्यों रोका जाता
इतने साल बीच में कहाँ रहे आप? इतने साल तो कहीं दिखे ही नहीं है, अभी तक कहीं दिखे ही नहीं आप। सपा, बसपा, बीजेपी, यही तीनों तो हैं।
था? कुछ समय था जनता जातिवाद में बट रही थी, इसलिए हम लोग सत्ता से बाहर थे। क्यों? हम लोग जातिवाद की राजनीति करते ही नहीं हैं और जो जनता थी वो जातिवाद धर्म में बट गई थी, इसलिए हम लोग सत्ता से बाहर थे। हम लोग दोबारा सत्ता में वापसी कर रहे हैं।
अच्छा ठीक है, अब आप बड़ी बड़ी पार्टियां थी, आपसे बातचीत हो गई, अपना दल के पास भी आऊंगा। सबसे पहले तो मेरा ये सवाल है आपसे कि जिस तरीके से छोटी पार्टी की बात करता हूँ, छोटे दलों की बात करता हूँ, ओपी राजभर साहब की पार्टी है, वो इधर से उधर चली गई, प्रसपा भी घूम रही है अकेले अकेले, वो सपा का साथ चाहती है लेकिन हालांकि अभी तक मिल नहीं सका। इसके साथ ही निषाद पार्टी है, वो भी बीजेपी की तरफ रुख दिखा रही है, आप भी बीजेपी के साथ। ये बताइए, आपको नहीं लगता कि जो छोटे दल हैं, ये बड़ी पार्टियां आपसे समय पर तो काम निकाल लेती हैं, जब चुनाव खत्म हो जाते हैं तब फिर आपके साथ उतना तालमेल नहीं बैठाती?
तालमेल हमेशा रहा है और हमेशा रहेगा और छोटी पार्टी भी विश्वास के साथ ही बीजेपी के साथ हैं और हमेशा
अच्छा, छोटी पार्टियों की बात करूँ तो जितनी पार्टियां हैं, ओपी राजभर साहब की पार्टी, निषाद पार्टी, ये सब कहते हैं कि हम किंग मेकर की भूमिका में हैं, हमारी भी बहुत उपयोगिता है, हम भी बहुत अहम है। आप भी यही बात कह रहे हैं?
जब विश्वास नहीं होता, पार्टी आज बीजेपी के साथ है, कल सपा के साथ गठबंधन करती है, फिर अगेन ट्राई करती है। जब आदमी अपने स्वार्थ की राजनीति करता है तो वो किसी जनता के ना विश्वास का रहता ना खुद पार्टी के विश्वास का रहता, तो उनका कोई किंग मेकर नहीं, किंग मेकर नहीं है। किंग मेकर है तो अपना दल ऐसा है जो बीजेपी के साथ है, परमानेंट रहेगी और आगे वाले।
आप इनके साथ परमानेंट रहेंगे, इनको आपकी जरूरत है, आपको इन लोगों की जरूरत है कितनी?
बिल्कुल बिल्कुल पूरी, जैसे एक भाई को भाई।
नहीं, आप फिर फिर आप ये कहते हैं कि देखिए ये सपा जो है पिछली बार कांग्रेस के साथ गठबंधन कर लिया, उसके बाद बसपा के साथ गठबंधन कर लिया, तो आप भी तो गठबंधन में ही रहते हैं, बहुत सारी पार्टियों के साथ गठबंधन में हैं आप, तो आपको भी जरूरत है गठबंधन की।
uttar pradesh
अकेले आप नहीं समझते अपने आप को काबिल
uttar pradesh में लगातार अपना दल से जो है गठबंधन चल रहा है और हम सब लोग एक भाई और जैसे भाई का नाता होता है वैसे काम।
जातीय समीकरण साधने के लिए?
जी जी बिल्कुल सही बात है।
जातीय समीकरण साधने के लिए, देखिए जातीयकरण समीकरण साधने के लिए आप कह रहे हैं कि आप इनको साथ लेकर चलते हैं।
हम लोग सबको परस्पर सम्मान देते हैं और यदि हमारा कोई भाई है और हम उसके साथ शुरू से चल रहे हैं तो हम उसको साथ लेके चलेंगे। आप उसको जाति समीकरण से देख जोड़ के देखिए या किसी और से देखिए।
नहीं, मैंने नहीं, मैंने आपसे पूछा, आपने कहा हाँ बिल्कुल ऐसा ही है।
नहीं नहीं, मैं अपनी बात बताना चाहता हूं कि आप जो कह रहे हैं जाति समीकरण, मैं कह रहा हूं कि मीडिया या समाज जैसे चाहे देखे, लेकिन हम अपने भाई धर्म का सम्मान करते हैं। हम वो लोग नहीं है जो भाई को भाई पे कुर्सी पे बैठने के लिए चाचा
ओपी राजभर साहब आज आप ही पर आरोप लगा रहे हैं, कहते हैं कि आपने ना तो सम्मान दिया ना कुछ दिया, आप ही पर आरोप लगा रहे हैं और चिटक के उधर पहुंच गए सपा के पास।
ऐसे लोग जिनकी जो आ, भारतीय जनता पार्टी में इस सोच के साथ शामिल हुए थे, इस सोच के साथ जिन्होंने गठबंधन किया था कि मैं भारतीय जनता पार्टी की सरकार बनने पर लूट खसोट करूंगा, गुंडागर्दी करूंगा। जब उनकी लूट खसोट और गुंडागर्दी नहीं चलती है तो ऐसे लोग भारतीय जनता पार्टी पर आरोप लगाने के लिए स्वतंत्र हैं और अगर उनको स्वयं नहीं लगता है कि भारतीय जनता पार्टी के साथ कंफर्टेबल नहीं फील कर रहे हैं तो भारतीय जनता पार्टी को छोड़कर जा सकते हैं।
ठीक है, तो ओपी राजभर साहब कह रहे हैं कि ये लूट खसोट इन सब चीज करते थे और जब इधर नहीं चला तो फिर कूद के आपके पाले में आ गिरे हैं, तो ये क्या है?
देखिए ऐसा है, जब uttar pradesh का चुनाव था तो ओबीसी को मेन चेहरा बनाया गया था और और यकीन मानिए कि uttar pradesh की सरकार जो बनी है उसमें सवा तीन सौ सीटें हैं, उसमें ओबीसी की एक मेन भूमिका है। आज सारा ओबीसी समझ चुका है कि मेरे साथ छल फरेब हो रहा है, हमें नौकरियां नहीं दी जा रही हैं, हमें व्यापार में कम किया जा रहा है। उनके नौजवान आप देखिए सारा ओबीसी यहाँ खड़ा हुआ है, आप इनसे पूछेगा तो किसी को नौकरी नहीं है, किसी को हर व्यक्ति को ये सोच के दायरे में लाया जा रहा है कि साहब उसको उतना बस दस किलो चावल उसमें पहुंचा दिया जाए, क्या इसी से देश मजबूत होगा, इसी से ओबीसी मजबूत होगा? धीरे धीरे कर कर ओबीसी वर्ग जो है कमज़ोर होता जा रहा है। और दूसरी बात, बड़ी बात यह है कि आज हर व्यक्ति समझने लगा कि जो भी कानून बनाए जा रहे हैं, चाहे एग्रीकल्चर बिल हो, इसको सीधा सीधा ये बात है कि इसमें सबसे ज़्यादा ओबीसी आठ करोड़ किसान है uttar pradesh के अंदर, सबको कमर तोड़ने की तैयारी हो रही है। ओबीसी समझ चुका है, इसीलिए ओबीसी के जितने भी नेता हैं वो बीजेपी को समझ चुके हैं कि अगर हम इनके साथ रहे तो ये धीरे धीरे करके हम सबको ख़त्म कर देंगे।
अब अगला जो मुद्दा होगा वो गंगा एक्सप्रेसवे से संबंधित होगा, लेकिन उससे पहले जनता में से अगर कोई कुछ अपनी बात रखना चाहता हो या नेता से कोई कुछ कहना चाहता हो तो कह सकता है। कोई कहना चाहेगा अपनी बात को? जी जी बताइए।
मैं समाजवादी पार्टी के नेताजी ने अभी जो बयान दिया है, ओबीसी वोट को नौकरी नहीं दी गई, यहाँ इस सरकार में भारतीय जनता पार्टी में सबका साथ सबका विकास और सबका विश्वास के हिसाब से काम किया गया। प्रत्येक व्यक्ति कोई जाति नहीं देखी गई है, सबको एक अरे एक जाति को नहीं दिया, पहले सरकारों में सिर्फ एक जाति को समुदाय को दिया जाता था, सिर्फ यादव हो, और वो भी सैफई या मैनपुरी या इटावा या कन्नौज से होता।
मतलब किसी को दिया ही नहीं गया।
अब
ठीक है, कोई यादव है यहाँ पर? मैं पूछना चाहूंगा। ठीक, वो कह रहे हैं कि सिर्फ यादवों को मिलता रहा माल पानी जितना था पिछली सरकार में।
जितनी सपा सरकार में नौकरियां मिली हैं, अगर भाजपा सरकार अगर इतनी नौकरियां मिली हैं तो बताएं। भाजपा सरकार में अगर दस परसेंट भी नौकरियां आई, रोजगार कहाँ है भाजपा सरकार?
ठीक है, रोजगार नहीं है, ऐसा लोगों का कहना है कि रोजगार नहीं। हाँ जी बताइए।
पुलिस की दो वैकेंसियाँ हुई हैं, टीचर की हुई है, बहुत सारी। अखिलेश यादव 2013 और 2015 वाली भी अपनी वैकेंसी पूरी नहीं पुलिस की करवा पाए, वो इस सरकार में पूरी कराई गई है।
इस सरकार में लग रहा है आपको कि वैकेंसी हो रही है, रोजगार मिल रहा है?
बिल्कुल हो रही हैं, साढ़े चार लाख नौकरियां दी गई हैं अभी तक प्रदेश के अंदर।
और यहाँ पर जाति नहीं देखी जाती, सभी जातियों का सम्मान किया जाता है, कोई जाति अलग नहीं है।
ठीक है, हर कोई यही कहता है कि सर्व समाज की बात हो रही है, सर्व समाज के लिए किया जा रहा है। जी
भाजपा सरकार सिर्फ बलात्कार, बेरोजगारी और सिर्फ लूट घसोट है और कुछ भी नहीं है। सिर्फ
ठीक है, चलिए ठीक है, ठीक है, ठीक है।
युक्त प्रदेश।
हाँ हाँ, क्या कह रहे हैं आप?
मेरी समस्या कुछ नहीं है, हम अपने गांव समस्या बताएं कि ना बताएं।
बताइए बताइए बताइए।
पूरी सड़कें नहीं सही, यहाँ जो प्रधान कोई उस समय हमें नहीं मालूम।
सुपर आता नहीं है, झाड़ू मारता नहीं है।
अब एक बात आइए, जनता को भी तो थोड़ा जागरूक होना पड़ेगा। आप कह रहे हैं कि प्रधान कौन है हमें मालूम नहीं है, नेता कौन है मालूम नहीं है,
ये पूरी गांव की ये पूरी गांव की जनता सब बेकार है, ये कुछ कहती नहीं है।
तो जनता को भी जागरूक होने की जरूरत है, अपने नेताओं को समझना पड़ेगा, अपनी भी जिम्मेदारियों का वहन जो है उसको समझदारी के साथ करना पड़ेगा। ठीक है, सभी लोगों के सवाल लिए अब आप पर आता हूं। ये कह रहे हैं, इनका कहना है कि नौकरियां जो है, रोजगार दरअसल पूरी तरीके से दम तोड़ चुका है, लंगड़ा हो चुका है और बिल्कुल भी रोजगार जो युवाओं को है वो नहीं मिल पा रहा, बेरोजगारी चरम पर है, ये कहना है। इसके साथ ही यहाँ फर्रुखाबाद की बात करूं तो फर्रुखाबाद में आज से पाँच से सात साल पहले जैसा दिखता था, सरकार बदली, आपका ऑलमोस्ट टर्म जो है वो पूरा होने वाला है, अभी तक फर्रुखाबाद में विकास के नाम पर क्या हुआ? फर्रुखाबाद में वही सड़कों का हाल है, जब रास्तों पर चलते हैं तो वही तमाम चीज़ें दिखती हैं, वही सब कुछ है, कोई डेवलपमेंट नहीं नजर आता। जैसा बाकी अन्य शहरों में हम देखते हैं तो डेवलपमेंट जो दिखता है वो नहीं नजर आ रहा।
मैं बताना चाहूँगा, जो भी एक नौकरी की समस्या पे सब लोगों ने बोला, तो मैं बताना चाहूँगा कि आज का युवा सभी लोग पढ़े लिखे लोग हैं, एजुकेटेड युवा है, तो आप सब जानकारी करिए और आंकड़ों पे ध्यान दीजिए, सिर्फ अफवाहों पे नहीं। भारतीय जनता पार्टी की सरकार बनने के बाद अभी तक साढ़े चार वर्ष में छः लाख पैंसठ हज़ार नौकरियाँ दी गई हैं। मैं आंकड़ों आंकड़ों के साथ बताना चाहता हूँ, आंकड़ों के साथ आप इसको प्रूव कर सकते हैं।
कागजों में,
तीन लाख
अरे आंकड़े तो फाइलों में बड़े गुलाबी हैं भाई साहब, उसमें क्या जाना, वहां क्या जाना, वहां क्या बातें करनी, उस पर नहीं जाना है। जमीन की बात करिए, जमीन पर दरअसल क्या हाल है, जमीन पर क्या हाल है?
जमीन पे जिनको नौकरी मिली है वो जमीन पे ही है, जिनको नौकरी मिली है वो वर्तमान में नौकरी कर रहे हैं। आप इसको
ठीक है, इन लोगों को नौकरी क्यों नहीं मिल पाई जो लोग कह रहे हैं कि हमें नौकरी नहीं मिली, रोजगार नहीं मिला?
लायक, जो जिस लायक,
अच्छा, लायक नहीं है, जनता लायक नहीं है। आप समझ लीजिए, जब वोट की बात आती है तब आप लायक हैं, लेकिन जब वोट नहीं है, जब बात खत्म, तो फिर आप नालायक हैं। जी
दो साल हो गई है आर्मी की भर्ती नहीं निकली है, कहीं भी कहाँ नौकरी निकली, कहीं नौकरी नहीं निकली। और खाद खाद की इतनी दिक्कत है, किसान खड़े हैं पूछ लो, इतनी दिक्कत कभी किसी सरकार में नहीं हुई। बारह सौ की खाद थी, चौदह सौ सत्तर की आ रही है। और जिसे जो विकास बता रहे हैं, सांस चुप रहो, सांसद सांसद जी के द्वारे की रोड नहीं पाँच साल सही हो पाई रही, एक भी गड्ढा मुक्त बताए दें। अब खंबा कहाँ उखड़े हमें दिखा चले को।
ठीक है, ठीक
चले जाओ भैया, सेंटर जेल से मोहम्मदाबाद गड्ढा मुक्त है।
ठीक है, हाँ ये भी है, सेंट्रल जेल से मोहम्मदाबाद हुआ, ठंडी सड़क का हाल हुआ, ये सब जो सड़कें हैं इनकी जिम्मेदारी किसकी है? आपके पास तो महंगी गाड़ी होगी, आप तो चल गए चमचमाती गाड़ी से, जो मोटरसाइकिल वाले कैसे जाएंगे?
बिल, बिल्कुल जो सड़क का भी काम है, जब भारतीय जनता पार्टी की सरकार बनी,
रुकिए रुकिए, ने, देखिए नेता को भी सुनिए, फिर उसके हिसाब से जवाब, सवाल जवाब होंगे। हाँ,
जब भारतीय जनता पार्टी की सरकार बनी तो सबसे पहला योगी जी के माध्यम से जो काम किया गया था वो गड्ढा मुक्त सड़कों का काम किया गया था और पूरे
कहाँ हुआ काम भैया, कहाँ हुआ? मोहम्मदाबाद जाती है तो गाड़ी नाच के जाती है।
पूरे प्रदेश में गड्ढा मुक्त सड़कें की गई थी, लेकिन बारिश के बाद तमाम समस्याएं रहीं और उसके बाद जब कोरोना काल जो विपरीत समय बीता दो साल का, उसमें ऐसा हुआ कि कहीं ना कहीं जो देश का आर्थिक व्यवस्था थी, जो प्रदेश की आर्थिक व्यवस्था थी, उसमें कहीं ना कहीं डैमेज हुआ है। जो पैसा लोगों की समस्याओं का समाधान करने के लिए।
अब रुकिए रुकिए, अब 10 से 15 मिनट मुझे ये सोचने में लगेंगे कि कोरोना काल के दौरान जो आर्थिक जो संकट आया उसका मोहम्मदाबाद जाने वाली सड़क में गड्ढे जो उत्पन्न हुए उससे क्या लेना देना है, क्या कनेक्शन है?
जो देश की अर्थव्यवस्था है, जो पैसा तो एक ही जगह से आता है ना, अर्थव्यवस्था चरमराई है कहीं ना कहीं।
अर्थव्यवस्था में गड्ढा हो गया।
जो देश के लोग, आप कोरोना वैक्सीन लगवा रहे हैं, सौ करोड़ लोगों को मुफ्त कोरोना वैक्सीन लगवाई गई, वो वो पैसा कहाँ से आया है?
तो मोहम्मदाबाद की सड़कें खराब मिलेंगी।
वो धन।
अच्छा, गड्ढे कर कर आया है, गड्ढे कर कर आया। अरे क्या जवाब दे रहे हैं? ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है,
देखिए जनता अब परिवर्तन चाहती है, ठीक है, और ज़्यादा हम कुछ बोलेंगे नहीं तो रासुका लग जाएगी।
चलिए ठीक है, तो ज्यादा कुछ नहीं बोलेंगे, राज को लग जाएगी। जी बिल्कुल।
मैं जनता पार्टी के इनसे प्रतिनिधि पूछना चाहता हूँ, आप ये कह रहे हैं कि हमने इतने रोजगार दिए, इनके रोजगार कौन से हैं? नरेगा। इनके रोजगार कौन से हैं? संविदा वाले। कितने कॉलेज और स्कूल हैं जिनमें
नरेगा मनरेगा सुन के कांग्रेस वालों की आंखें चमक गई, वो कह रहे हैं कि हमारे काम कहाँ गिनवा रहे हैं आप।
वास्तविकता है, वो भी कांग्रेस चला, हमें निष्पक्ष बात कर रहे हैं, किसी को बोल रहे हैं। अच्छा, कितने इंटर कॉलेज, माध्यमिक विद्यालय, कितने बेसिक शिक्षा के विद्यालय, कितने अध्यापक विहीन हैं, आया समझ, लेकिन आज तक ये एक भी भर्ती नहीं करवा पा रही।
ठीक है, परिवर्तन की बात को लेकर आए थे, लेकिन दरअसल परिवर्तन जो है वो नजर नहीं आता, नजर आता है तो सिर्फ आपके हाथों में रत्न और रत्न और रत्न सत्ता का। ठीक है विजय यादव जी, एक और चीज पूछना चाहूंगा, यहाँ की जनता की गंभीर समस्या है, मैं काफी देखता रहता हूँ, गंभीर समस्या यह है कि गंगा एक्सप्रेस पे लोग सोचते थे कि हाँ यहाँ से होकर निकलेगा तो विकास होगा और भी ज्यादा डेवलपमेंट होगा, लोगों के पास आर्थिक मजबूती भी आएगी, सबल भी आएगा, लेकिन गंगा एक्सप्रेस वे तो दरअसल छटक के बावजूद से निकल गया। आपकी सरकार होती तो क्या ये मुमकिन होता कि गंगा एक्सप्रेस वे यहीं से जाता?
बिल्कुल, अगर हमारी सरकार होती तो गंगा एक्सप्रेस वे यहीं से जाता। और वैसे भी आप देखिए कि जो एक्सप्रेस हाईवे बनाया है, पहले पूरे फर्रुखाबाद के लोग, जब हम लोग हरदोई से जाते थे तो तय कर लेते थे कि भाई ग्यारह बजे दस बजे हम लोग को लखनऊ के लिए निकलना ही है। और उधर से जब हम लोग चलते थे तब भी ये सोच लेते थे कि भाई हम लोग दस ग्यारह बजे निकले तो फर्रुखाबाद में सुरक्षित पहुंच जाएंगे, क्योंकि हम लोग को हरदोई होके आना पड़ता तो बहुत लंबा सफ़र होता था। आज जो लोग शाम को सोच लेते हैं वो लोग लखनऊ अपना काम निपटा कर और लखनऊ से लौट आते हैं। तो एक बहुत बड़ी जो है सौगात हम लोगों को, फर्रुखाबाद के लोगों को भी मिली है। और जो कोरोना की बात अभी छेड़ दी, मैं आपको बता रहा हूँ,
अब आपने कोरोना की बात छेड़ दी तो मेरा भी सवाल रहेगा आपसे कोरोना को लेकर। हाँ बताइए।
कोरोना की बात छेड़ी है, इस बार की दीपावली मैं आपको बता रहा हूँ कि रोजगार, नौजवान का रोजगार छोड़िए, किसानों की खाद की समस्या छोड़िए, बिजली की समस्या छोड़िए, सड़कों की समस्या छोड़िए, आप ये देखिए कि कोरोना के समय अप्रैल में सात साल वहाँ की सरकार को हो गई, साढ़े चार साल यहाँ की सरकार को हो गई, एक भी अस्पताल क्या ये भाजपा की सरकार ने फर्रुखाबाद को दिया या आसपास दिया? अगर समाजवादी पार्टी के समय के सैफई का अस्पताल ना होता और कन्नौज का अस्पताल ना होता तो आप समझिए कि क्या ये जो है मरीज कोरोना के सड़कों पर लेटते?
ठीक है, कोरोना की बात आपने अब कर दी है विजय जी, इसलिए आपसे सवाल बनता है कि कोरोना के समय एक बड़े गंभीर दो स्टेटमेंट दिए गए।
स्टेटमेंट क्या थे कि पहले राष्ट्रीय अध्यक्ष ने यह कहा कि ये बीजेपी की वैक्सीन है, मत लगवाना। फिर उन्होंने कहा कि नहीं, ये सरकार की वैक्सीन है, लगवा लो। तो आपने क्या निर्णय लिया? आपने अपने हिसाब से क्या सोचा, समझा और अपनी आपके जो यहाँ लोग थे उनको क्या बताया?
नहीं, हम लोग तो हमेशा से देखिए जब फर्रुखाबाद के
नहीं, आपने कौन सी वैक्सीन लगवाई? आपने बीजेपी की वैक्सीन लगवाई थी कि सरकार की वैक्सीन लगवाई थी?
नहीं, मैंने क्या किया, कोरोना के समय जब मामला चल रहा था तब जब फर्रुखाबाद के लोगों के पास अस्पतालों की व्यवस्था नहीं थी तो जितने अस्पताल यहाँ दिए गए, जो व्यवस्थाएं यहाँ दी गई, आप पता कर लीजिए इन सभी लोगों से।
जी, आप जलेबी बना रहे हैं। <laughs> ये बताइए कि आपने बीजेपी की वैक्सीन लगवाई कि सरकार की वैक्सीन लगवाई थी?
नहीं, मैंने बीजेपी और उसकी मैंने कंपनी की वैक्सीन लगवाई, बीजेपी से क्या लेना है भाई, जो कंपनी की
तो आपने फिर अखिलेश यादव जी को पत्र लिखकर कहा कि आप गलत बोल रहे हैं, ये बीजेपी की वैक्सीन नहीं है, आपने ऐसा कुछ कहा उन्हें?
नहीं नहीं, वो बात उन्होंने उन्होंने बयान दिया था, उसके बाद उन्होंने जो है उस पर संशोधन जो भी किया।
अच्छा ठीक है, गलती थी, सुधार लिया बाद में।
नहीं, मैं ये बात नहीं कह रहा हूँ कि क्या उन्होंने कहा, क्या गलती थी, ये मेरा जो है मेरा इशू नहीं है इस बात पर।
अरे आपका इशू क्यों नहीं है? आप समाजवादी पार्टी के नेता हैं, आपका टोटल इशू है। आप जमीन पर यहाँ पर अपने कार्यकर्ताओं को क्या समझा रहे थे जब?
मुझे ये मालूम है कि फर्रुखाबाद में कोरोना के समय जो व्यवस्थाएं समाजवादी पार्टी के कार्यकर्ताओं को देनी चाहिए थी, वो व्यवस्थाएं हम लोगों ने यहाँ के लोगों को दी और समाजवादी पार्टी के जो लोग थे उन्हीं के अस्पतालों में कोरोना के पेशेंट भर्ती रहे और उन्होंने सारी व्यवस्थाएं की, जनरेटर भी दिया, बिजली का खर्च भी उठाया, सब समाजवादी पार्टी के जो लोग थे उन्हीं के अस्पतालों में उन मरीजों को भर्ती
अच्छा, आप कह रहे हैं कि समाजवादी पार्टी वालों के जो अस्पताल थे वहां पर लोगों को इलाज दिया गया, ये बीजेपी वालों के पास अस्पताल भी नहीं है।
इलाज दिया गया। और किस
समाजवादी पार्टी के जितने
बात जो भी जो संसाधन हम लोगों के पास थे, हम लोगों ने बढ़ चढ़ के हिस्सा लिया और लोगों की मदद की।
ठीक है, अब एक और चीज़ है प्रदेश स्तर की है, लेकिन पूछ लेता हूँ कि चाचा दरवाजे पे खड़े हैं, उन्हें एंट्री क्यों नहीं दे रहे आप?
अब ये सब देखिए प्रदेश का मामला है, राष्ट्रीय अध्यक्ष जी का परिवार का मामला है, इस पर हम
आपको नहीं लगता कि यहाँ पर भी उससे आपका जो वोट है वो कट सकता है? क्योंकि अब लोगों को समझ में नहीं आ रहा कि असली समाजवाद कौन सा है। अब कुछ लोग प्रसपा की तरफ भी जा रहे हैं,
देखिए असली समाजवाद राष्ट्रीय अध्यक्ष जी का जो विकास था, जो डेवलपमेंट था, जो हर वर्ग को साथ लेकर चलने का था कि उन्होंने हर वर्ग को नौकरी दी, हर वर्ग को आगे बढ़ाया। अब मान लीजिए एक्सप्रेस वे बना तो क्या इस पर एक ही वर्ग चल रहा है? सभी चल रहे हैं ना। जो भी योजना दी 108, 102, यहाँ पर आप समझिए कि फर्रुखाबाद में ये स्थिति थी कि कम कंपिल, कायमगंज, अमृतपुर आप चले जाइए, रात में जो महिलाएं थीं उनके पास वाहन नहीं उपलब्ध होते थे और तमाम बीमारियों में वहीं पर जो है कैजुअलिटी हो जाती थी। ये जब से 108, 102 ये सारी एम्बुलेंस चली, 100 नंबर की सुविधा चली, ये पूरे फर्रुखाबाद को फायदा हुआ।
लेकिन आप पर आरोप ये लग जाता है कि उस समय गुंडागर्दी चरम पर थी, लूटपाट होती थी, ये सब चीजें होती थी, अपराध बहुत ज्यादा था, तो उसको कम करने का काम कर दिया बीजेपी ने, ये आरोप लगा देते हैं आप पर।
ये ये बीजेपी ने कहाँ किया? ये बीजेपी ने 100 नंबर की सुविधा राष्ट्रीय अध्यक्ष जी ने दी, ये 108, 102, ये तो सब राष्ट्रीय अध्यक्ष समाजवादी पार्टी की सरकार में हुआ। तुरंत।
ठीक है, चलिए ठीक है, समाजवादी पार्टी की सरकार में काम हुआ, आप बता रहे हैं, आप क्या कह रहे थे आप?
हम ये करें क्या समाजवादी पार्टी के जो अस्पताल थे उन्होंने पैसा नहीं लिया, जनता को लूटने का काम किया।
कोरोना ने भी जो समाजवादी पार्टी के अस्पताल थे उन्होंने करोड़ों रुपए कमाए, अगर उनके घर पर रेड में करोड़ों रुपए रखे मिल जाएंगे।
चलिए आप भी कमा लेते, कमाते तो सही, लोगों के इलाज के तो काम आते।
बिल्कुल बिल्कुल, हम लोगों ने निस्वार्थ अपने पास से मदद करके इलाज कराया है। आप चलिए तो हम दो चार नंबर आपको दे दें, उनसे बात के लिए सहयोग किया नहीं, ऑक्सीजन की व्यवस्था करी, उनके इलाज व्यवस्था।
दो चार की कर पाए आप? आप सत्तारूढ़ पार्टी, सबसे बड़ी पार्टी, आप दो चार लोगों का नंबर दे पाएंगे आप बस?
हम हम
आप कितनों का नंबर दे देंगे जिनसे मैं बात करूं वो बता सके कि समाजवादी पार्टी के लोगों ने हमारी मदद की?
सैकड़ों लोग थे यहीं पर।
ठीक है, आप कह रहे हैं, ये कह रहे हैं सैकड़ों, आप कह रहे हैं दो चार लोगों के नंबर।
अभी हम नंबर देते हैं, सैकड़ों नंबर दे के दिखा दें अभी हम नंबर
आपने पहले क्या कहा कि दो चार लोगों के नंबर दे देता हूं मैं।
नहीं नहीं, हम नंबर देते हैं ना, सैकड़ों के नंबर दे के दिखा दें। हम कहने के लिए कहते हैं अभी लाखों लोगों नंबर हमने मदद करी, तो कहने से और करने में
किसने मदद की? अपना दल ने मदद की कि बीजेपी ने मदद की?
अपना दल की हम बात कर रहे हैं। अपना दल ने मदद की, बीजेपी ने अलग मदद करी। बीजेपी ने जो जो भी ताकत थी वो ताकत मुहैया कराई। अभी एक्सप्रेस वे की बात हुई,
ज्यादा अच्छा काम किसने किया, अपना दल ने कि बीजेपी ने?
बीजेपी और अपना दल सहयोगी पार्टी है, बीजेपी ने ए, काम
दोनों ने मिल बांट के काम किया, मतलब गाड़ी कोई चला रहा था, आप बाजू से बैठ के बांट रहे थे।
अभी एक्सप्रेस वे की बात हो रही थी, क्या गंगा वो आगरा लखनऊ एक्सप्रेस वे फर्रुखाबाद से क्यों नहीं जुड़ा, तब उसकी बात क्यों नहीं हुई? अब ये गंगा एक्सप्रेस वे की बात हुई,
2021 में हम लोग चर्चा कर रहे हैं, मैं उन्नीस सौ सैंतालीस की बात करूंगा बैठ के। अभी बताइए गंगा एक्सप्रेसवे के मुद्दे पर रहिए। हाँ,
कन्नौज की दूरी कितनी थी, एक्सप्रेस वे से दूरी कितनी थी, क्या जुड़ नहीं सकता था? क्या जुड़ नहीं सकता था क्या?
मतलब ये कौन सा तर्क है कि गंगा एक्सप्रेसवे यहां से नहीं जा रहा है, तो आप कह रहे हैं कि समाजवादी पार्टी की सरकार में जो एक्सप्रेसवे बना उसका क्या है?
वो भी बना नहीं है, वो आगे बनेगा, ये बन चुका है,
अब तो स्वीकृत हो गया भैया, निकल नहीं रहा यहां से, अभी क्यों आप गोली पकड़ा रहे हैं जनता को?
अभी बना नहीं है, वो बन चुका था, बन चुका है, क्या वो नहीं जुड़ सकता था क्या? बात रही रोजगार की, यहाँ पे रोजगार में ये बताती उनकी उम्र कितनी है, बस सपा की सरकार पंद्रह से बीस
थोड़ी देर बाद टहलते टहलते, थोड़ी देर बाद टहलते टहलते ये कहेंगे कि यमुना एक्सप्रेसवे आगरा तक क्यों नहीं, वो भी फर्रुखाबाद तक खींच देते। हाँ,
अगर रोजगार दे दिया होता तो आज बेरोजगारी क्यों होती? पंद्रह से बीस साल सरकार सपा की रही, आप
तभी तो उन्हें हटा दिया गया। आपका काम क्या है फिर? हाँ,
रोजगार नहीं मिला है, उनसे पूछे आपकी एज कितनी है, पूछिए,
क्या होगा इससे? एज पूछ के क्या होगा?
एज पूछिए ना।
ठीक है, कुछ भी एज बता।
आप अठारह साल के बाद हुए, आपके रोजगार नहीं मिल पाए, आज आप तीस साल के हो गए, आप कह रहे पैंतीस साल के हो गए कि रोजगार नहीं।
वाह, जितनी तालियां हो उतनी कम है, जितनी तालियां हो उतनी कम है। अपना दल के नेताजी कह रहे हैं कि 18 साल की उम्र क्रॉस कर गए और हमारी सरकार में आके जवान हो गए, अब नौकरी नहीं मिली तो हमारी गलती क्या है भैया? क्या बोल दिया आप, गजब है, गजब खेल है भैया, गजब लीला सरकार की। हाँ,
सपा सरकार पंद्रह से बीस साल रही।
आपको नहीं लगता फंस गए? आप कह रहे हैं कि 18 क्रॉस करके 21 22 23 24 के हो गए, अब रोजगार नहीं मिल रहा, बेरोजगार है, तो इसमें हम क्या करें? हाँ
ये बताइए, बहुत से लोग हैं भाई, जनसंख्या पॉपुलेशन इतनी है, काफी लोगों को रोजगार मिला, कुछ
ठीक है, आपका कहने का मतलब है आपकी मौज है, जब तक आप वापसी करेंगे तब तक ये 25 के हो जाएंगे, तो बढ़िया है।
भाई
देखिए ऐसा है,
फैक्टर है, एज फैक्टर है। हाँ
कुछ लोग रह भी गए हैं, रोजगार नहीं मिल पाया। एज पूछिए उनसे, एज पूछिए सपा सरकार।
ठीक है, चलिए ठीक है, ठीक है, ठीक है। आपके बीजेपी के साथी हैं शशांक मिश्रा जी हमारे साथ हैं। शशांक जी ये बताइए, इन्होंने एक बयान ऐसा दे दिया जो काउंटर हो गया। ये कह रहे हैं कि इनकी सरकार में 17-18 साल के जो लोग थे हमारी सरकार में आते आते 21 22 24 के हो गए, अब जवान हो गए, अब कह रहे हैं कि हम बेरोजगार हैं।
थोड़ा सा समझने की मिस्टेक थी। इनका जो बयान था मैं उसको क्लेरिफाई किए दे रहा हूँ। मुझे जो लगा मैं बता रहा हूँ, जो मुझे लगा मैं क्लेरिफाई किए दे रहा हूँ। इनका कहने का मतलब वो था कि जो लोग यहाँ पर वर्तमान मतलब यहाँ पे परिस्थिति में जो लोग बेरोजगारी की समस्या उठा रहे हैं, इनका कहने का मतलब था कि वो लोग जब समाजवादी पार्टी की सरकार थी तो वो अंडर एज यानी एज के अकॉर्डिंग थे कि हाँ पच्चीस तक भर्ती होनी, तो वो तब तक तेईस के, चौबीस के, पच्चीस के थे। और जब सरकार बन गई, अगर वो ओवर एज हो गए, छब्बीस के हो गए, अट्ठाईस के हो गए,
इनकी सवा समाजवादी पार्टी की सरकार में 21, 22, 23, 24 साल के युवा नहीं थे।
मेरे कहने का मतलब जब भारतीय जनता पार्टी की सरकार बनी और वो व्यक्ति ओवर एज हो चुका है तब तक, तो वो बेरोजगारी का आरोप भारतीय जनता पार्टी सरकार पे कैसे लगा सकता है?
तो किस पर लगाएगा सरकार? सत्ता में आप है, सरकार आरोप लगाने क्या अफगानिस्तान सरकार पर जाएंगे क्या? ठीक है, आप बड़ी देर से चंचन मुस्कुरा रहे हैं, आप क्या चाह क्या रहे हैं ये बताइएगा, चाह क्या रहे हैं, किसका खेला बिगाड़ने की कोशिश में है आप ये बताइए।
मैं अपना खेला बनाने की जुगाड़ में हूँ।
किसी का बिगाड़ेंगे नहीं आप।
इन लोगों से क्या बात करेंगे, अभी ये घुमा के आ जाएंगे, हमने मंदिर बना दिया, दूसरा कोई है नहीं। रोजगार ये देंगे कहाँ से? इन्होंने कोई काम रोजगार के लिए किया हो तो बताएं। ये तो सब बेच रहे हैं, निजीकरण ला रहे हैं। जब जब चीज़ ही नहीं होगी, जब संस्थान नहीं होंगे तो नौकरी कहाँ देंगे? ये ये तो ये चाहते हैं संस्थान बेच दें, युवा बेरोजगार रहे, तभी तो जय श्री राम जय श्री राम करेगा। इनको तो वही आदमी चाहिए कि बस जय श्री राम होता रहे, जय श्री राम,
मंदिर बनवाए तो हम भिखारी बड़े हैं।
जय श्री राम से क्या समस्या है?
बस इनका तो मुद्दा ही जय श्री राम का है। इन्होंने एक काम बताया जो क्या किया हो।
चलो ठीक है, पिछली बार जब चुनाव मैदान में आए थे तो कंधे से कंधा मिलाकर खूब चल रहे थे, इस बार कंधे से कंधा तो नहीं मिलाया, क्या है?
कुछ वैचारिक मतभेद थे हम लोगों के जो उस समय में लगा, लेकिन जब वो चीज़ें नहीं हुई तो हम लोग अलग हैं।
नहीं, मैं ये कह रहा हूं कि राम तो इस देश की आत्मा में है, यहाँ करोड़ों सालों से राम जी का नाम लगते रहे, उद्घोष होते रहे, नारे लगते रहे। आप कह रहे हैं कि आज लोग चिल्ला रहे हैं, चिल्लाने कैसे लगे?
हमारा भी है, लेकिन यहाँ पे बात मैं ये कह रहा हूँ सिर्फ रोजगार की।
ठीक है, चलिए ठीक है, आप जो कह रहे थे, हाँ
अगर अगर राम इनके भी हैं तो डेट
चलिए चलिए एक सेकंड, अगर
एक, एक अरे माइक
बीजेपी वालों से क्यों पूछते थे मंदिर की?
एक सेकंड, एक सेकंड जरा, एक सेकंड भाई साहब, आपने अभी जैसे कहा कि रोड पे चिल्लाना, श्री राम जय श्री राम करना बहुत ज़रूरी है, क्या है? माइक पे चिल्लाना वो ज़रूरी है? वो आपको कभी नहीं दिखा। जो प्लेटफॉर्म पे नमाज पढ़ी जाती थी, आप लोग उसको उसको जो है ना, आप लोग सपोर्ट करते थे, पुलिस लगाते थे और उनकी नमाज, जुमे की नमाज को अदा करवाते थे, वो ज़रूरी है, वो ज़रूरी है।
अब नहीं होती क्या? अब नहीं होता, अब नहीं होती है क्या?
अब नहीं हो रही, अब नहीं हो रही। अब कहाँ कहाँ हो रही आप बताइए, एक सेकंड बताइए, बताइए कहाँ हो रही, बताइए कहाँ।
चलिए ठीक है, ठीक है, क्या ये अच्छी चीज है, ये अच्छी चीज है। किसी भी धर्म के साथ अगर किसी भी तरीके का, हाँ ठीक है, ठीक है, ठीक है, एक मिनट, एक मिनट, एक मिनट, एक मिनट रुकिए, आप परिचय दीजिएगा पहले अपना।
हम बता रहे हैं, हम बता हम बता हम बता रा, रानू दीक्षित नाम है मेरा। मैं बता रहा हूँ, जैसे भैया ने अभी कहा, मस्जिद वो नमाज पढ़ी जाती, रोड पढ़ी पढ़ी जाती थी और जय श्री राम नारा और मंदिर के लाउड स्पीकर उतरवा दिए जाते थे सपा सरकार और कांग्रेस सरकार में। इस सरकार में अगर जय श्री राम का नारा उच्च ऊपर आवाज़ करा की जाती तो उनको भी दी गई है कि आप लोग भी अपने धर्म का प्रचार करें। और धर्म की बात चलेगी जय श्री राम का नारा, तो राहुल गांधी देख लो, चाहे समाजवादी पार्टी देख लो, चाहे बसपा देख लो, समाजवादी पार्टी अभी तक धर्म नहीं मानती थी, अब वो हर धर्म में जाती, मंदिर में पूजा करती है।
ठीक है, चलिए ठीक है, समझ गया, आपकी बात मिल गई मुझे। ठीक है, सब पर आऊंगा, सब पर आऊंगा, नहीं आप पर बिल्कुल आऊंगा, आप श्रीमान आप पर बिल्कुल आऊंगा, लेकिन जवाब के साथ सवाल पर भी पूरा कर लूं, कंप्लीट कर लेता हूं।
भाजपा के ही
वो कह रहे हैं कि आपकी सरकारों में दरअसल हिंदुओं को दबाने का काम किया जाता था, अब इसको हिंदू मुस्लिम एजेंडा कर दिया गया है, इस पर क्या कह रहे हैं आप?
हमारी सरकार में सारे धर्म बराबर थे। जो चीज़ें हमारी सरकार में थी, हमारी सरकार में, बीजेपी सरकार में वही चीज़ें वही है, वही है।
बीजेपी की सरकार में वही है, आपको देख के नारे लगने लगे हैं।
किसको? देखिए, ये बिना काम के बेरोजगार हैं, ये तो नारे लगाएंगे ही।
नहीं, जनता को देखिए आप, बेरोजगार नहीं। ठीक है ठीक है ठीक है, आ रहा हूँ आ रहा हूँ, सब पर आऊंगा, सब पर आऊंगा, सब पर आऊंगा। काफी देर से कुछ कहने की कोशिश कर रहे, कहाँ गए? हाँ ठीक, आइए।
भैया पहले महंगाई बात करो, जय जय राम जय श्री राम और जय जय खैबे नहीं दिए
देखिए ऐसा है, देखिए ऐसा, हर कोई अपनी अपनी बात रख रहा है, हर कोई अपनी अपनी बात रख रहा है। ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है, हाँ
जय श्री राम से बात नहीं बनी है, महंगाई चरम सीमा।
बहुत बहुत गंभीर नहीं, रुकिए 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 भाई जी रुकिए, बहुत गंभीर बहुत गंभीर बात कह रहे हैं, सुनिएगा। हाँ
हम तो केवल एक बात कह रहे हैं कि वो वो जो है मंत्री कहाँ चली गई स्मृति ईरानी, जिसने साठ रुपए में डीजल हुआ पेट्रोल हुआ तो जो है मनमोहन सिंह को चूड़ी भेजी, आज कौन से बिल में घुसी है वो निकल के आए बाहर, जो है जनता की तरफ ध्यान दें।
देखिए एक और चीज है, एक और चीज है, एक और चीज है। देखिए हर मुद्दों पर हर मुद्दों पर हर मुद्दों पर समय रहते टिप्पणी, हर मुद्दों पर समय रहते बातचीत होनी चाहिए, लेकिन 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 रुकिए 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 रुकिए, हर मुद्दों पर समय रहते बातचीत होनी चाहिए, हर तरह के मुद्दों पर चर्चा का जो विषय है, पटल है, वो खुला हुआ है। लेकिन जिस चीज से जनता कराह रही है, महंगाई, बेरोजगारी, बाकी जो अन्य मुद्दे हैं, उन पर चर्चा सबसे शुरू में होनी चाहिए प्राथमिकता के साथ। इन्होंने महंगाई का मुद्दा उठा दिया। अब ये बताइए आप, सबसे पहले तो सबसे पहले तो सड़क पे गड्ढे, अब गड्ढों पे चला भी जाए तो पेट्रोल इतना महंगा कि पेट्रोल डलाए कहां से? तो जनता चले कि ना चले, या घर के दरवाजों में खुद को बंद कर दे, चौखट पे जूता पैता पैंट के पहन के वहीं रहे।
स्वतंत्रता के बाद इतिहास की सबसे बड़ा फैसला, दीपावली को इतना बड़ा तोहफा दिया गया है पेट्रोल और डीजल के मूल्य घटा के, इससे बड़ा कब तक, इससे इससे ज़्यादा कब घटाया गया है? मुझे
ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है, रुकिए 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 रुकिए। बहुत ही इसका बहुत ही साधारण सा जवाब है, साधारण सा जवाब है, कोई भी दे देगा। आप दाम रोजाना बढ़ाते रहिए, आप रोजाना दाम बढ़ाते रहिए। अब मैं आपसे कहूं कि आपके हाथ में जो मोबाइल है ये बीस हजार का है, इसका दाम मैं कल चालीस हजार कर दूं और परसों वापस तीस हजार पर ले आऊं, तो ये गोली नहीं है, गुगली नहीं है, लॉलीपॉप नहीं है, तो और क्या है?
मैं बताना चाहूँगा, जब कांग्रेस की सरकार थी केंद्र में,
अरे कांग्रेस की सरकार से क्या मतलब? आप सत्ता में, आपसे बातचीत हो रही है, आपसे चर्चा हो रही है। कांग्रेस की सरकार में, मैं ये कह रहा हूं, रुकिए रुकिए रुकिए, कांग्रेस की सरकार में पेट्रोल तोले के हिसाब से मिलता था सुनार की दुकान पे, मुझे उससे क्या मतलब। आज की बात करिए।
मैं बता रहा हूँ ना, जब कांग्रेस की सरकार थी तब भी पेट्रोल महंगा था और आज भी हुआ। अगर जब आ, सेल जब तनख्वाह थी लोगों की अगर बीस हजार थी और आज पच्चीस हजार हो गई है, और अगर अस्सी का पेट्रोल नब्बे रुपए हो गया तो कहाँ से महंगाई बढ़ी है?
ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है, तो ठीक है, रुकिए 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 रुकिए, तो रुकिए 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 रुकिए, बात बात को सुनिए, बात को सुनिए। कहना है शशांक जी का बीजेपी से, वो कह रहे हैं कि दरअसल लोगों की तनख्वाह भी बढ़ गई है इसलिए दाम बढ़ गए हैं, तो बराबरी तो है।
तो तनख्वाह तनख्वाह जो है कर्मचारी नहीं बढ़ेगी, किसानों ने क्या बढ़ी को, किसानों को मार के रख दो जो है, इसमें क्या बढ़ी को बताओ।
ठीक है, हाँ, किसानों की तनख्वाह कैसे बढ़ गई?
सुन लो पहले, खाद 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 के लिए चार चार दिन जो है किसान मरो है, खाद कहाँ चलेगी, इनसे पूछा जाए, पूछा।
खाद के लिए किसान मर रहा है, खाद के लिए रो रहा है, वो कह रहे हैं किसानों की तनख्वाह थोड़ी ना बढ़ गई।
बता रहा हूँ ना, जो हमारे पास आलू आ रहा है वर्तमान में आलू पच्चीस रुपए किलो मिल रहा है, ये किसका आलू है? ये आलू किसानों का है। अगर दाल महंगी हुई है वो दाल किसकी है? किसानों की है। किसानों को उचित मूल्य देने का, समर्थन मूल्य देने का कार्य सिर्फ भारतीय जनता पार्टी की सरकार ने किया।
ठीक है ठीक है ठीक है, रुकिए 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 रुकिए, थोड़ा सा थोड़ा सा, नहीं नहीं, ये मत करिए, ये मत करिए, ये मत करिए, ये सब मत करिए, ये सब मत करिए, ये रैली नहीं है, सभा नहीं है, रुकिए थोड़ा सा रुकिए, चर्चा करने दीजिए, चर्चा को सुनिए। ठीक है, ये कह रहे हैं, आपने पूरी बात सुनी विजय यादव जी, ठीक है ठीक है,
कितनी बड़ी अच्छी बात उठाई है। उन्होंने कहा कि आज किसान जो है वास्तव में अगर हम फर्रुखाबाद की बात कर लें तो खाद के लिए किसान परेशान है, किसान को खाद नहीं मिल पा
एक एक मिनट विजय जी, देखिए ऐसे मत करिए, ऐसे मत करिए, अगर आप ऐसे करेंगे तो सवाल यहाँ नहीं हो पाएंगे और आप समझ भी नहीं पाएंगे कि कौन क्या कुछ कहना चाह रहा है। सुनिए क्या कह रहे हैं आपके नेता, क्या कह रहे हैं उसको सुनिए, ये ज्यादा अहम है। हाँ
किसान को खाद नहीं मिल पा रही है, डीजल पेट्रोल के दाम इतने बढ़ गए हैं, जो पैंसठ सत्तर रुपए में पेट्रोल था वो आज सौ रुपए के पार हो गया। आपने इकट्ठा दस रुपये कम कर दिया तो आप ये भी देखिए ना कि चालीस पचास रुपये आप बढ़ाए हुए हैं। और हम तो कहते हैं कि जब सारी चीज़ों में, खाने पीने की चीज़ों में आप जीएसटी के दायरे में लें तो डीजल पेट्रोल को जीएसटी में क्यों नहीं ला रहे, क्यों आधा टैक्स उसमें ले रहे हैं? और आप अभी एक अभी हम अखबार में पढ़ रहे थे, एक बहुत बड़ा सेलिब्रेशन कर रहे हैं कि जीएसटी में ला, सवा लाख करोड़ का जो है वसूली हुई। ये सारा जीएसटी का पैसा सब इतना वसूली भी हो रही तो फिर महंगाई कहाँ जा रही, पैसा क्यों नहीं आ रहा? आज कोयले के दाम पिछले पाँच वर्षों में लगातार बढ़ते चले जा रहे हैं। आज हम देख रहे हैं कि जो कोयला पाँच वर्ष पहले जो नौ हज़ार टन से ऊपर नहीं था, आज वो पंद्रह सोलह हज़ार रुपये टन आ रहा है। सारी मोनोपोली कर दी है, बड़े उद्योगपतियों के हाथों में पूरा देश सौंप दिया है, पूरा देश जो है वही लोग चलाने लगे।
ठीक है, अगर क्षेत्र की बात करें तो वो कह रहे हैं कि आलू को हमने उचित रेट पर बहुत ज्यादा खरीदा है किसानों से।
कहाँ पर खरीदा है, किस किसान ने आलू बेचा है, कहाँ पर आलू खरीदा? हम तो खुद ही किसान हैं, हमारा कितना आलू खरीदा है, कहाँ जानकारी, कौन सी जानकारी दे रहे हैं?
कहा भैया गड़बड़ झाला कर रहे हैं क्या? वो तो कह रहे हैं कि नहीं, कोई किसान से कोई आलू नहीं खरीदा गया।
ये बताइए, जो वर्तमान परिस्थिति में हम लोग जो फुटकर में आलू लेते हैं, मान लीजिए पच्चीस रुपए किलो आलू आ रहा है, ये आलू कहाँ से आ रहा है? कहीं आसमान से टपक रहा है कि किसानों के यहाँ से आ रहा है? किस खेत से आ रहा है? बेच तो किसान ही रहे हैं। अगर आज आपके पास आलू था, आपने चार महीने पहले जब दस रुपए पंद्रह रुपए बिक रहा था तब बेच लिया, आप जिसके पास नहीं बचा वो महंगाई चिल्लाएगा, जिसके पास बचा है, जिस किसान के पास बचा है वो आज वही आलू पट
ठीक है, एक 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 सवाल है, एक सवाल है, एक सवाल, नहीं नहीं, आप आप सबसे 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 नहीं सुनिए, सबसे सबसे सवाल लूंगा, सबसे सवाल लूंगा, समय रहते सबसे, ठीक है, हाँ
मेरी बात।
भाजपा की ए, एक
हाँ नहीं नहीं बोलिए बोलिए, नहीं नहीं, एक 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 करके, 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 हाँ।
एक एक मिनट सुनो। भाजपा की सरकार में तीन बार प्रदेश प्रतिबंध लग चुका आलू पे, किसानों के जो दुश्मन है पार्टी।
किसानों की दुश्मन है कह रहे, प्रतिबंध लगा दिया आप लोगों ने।
अब व्यक्तिगत किसी की समस्या है, कोई सम...
ठीक है, चलिए व्यक्तिगत समस्या है। काफी लोग काफी लोग काफी लोग मेरी बातों से इत्तेफाक रख सकते हैं। हमारे फर्रुखाबाद से, बिल्कुल आप पर आ रहा हूँ, बिल्कुल आप पर भी आ रहा हूँ, आप पर भी आ रहा हूँ, आप पर भी आ रहा हूँ, आप सब पर आऊंगा। एक एक व्यक्तिगत बात है वो कहना चाहूंगा। काफी लोग हमारे शहर से पलायन कर कर अच्छे भविष्य की खोज में दिल्ली, मुंबई, बाकी तमाम शहरों में जाते हैं, लखनऊ में जाते हैं, लेकिन वो अगर पाँच साल बाद भी वापस आते हैं तो फर्रुखाबाद में वही सड़कें, वही जो कुछ है वही सब कुछ है। एक भी फैक्ट्री इंडस्ट्री मेरे हिसाब से तो कुछ नजर नहीं आता, ना कभी लगने का इस इस जगह को, प्रदेश को सौभाग्य प्राप्त हुआ। ये फर्रुखाबाद के नसीब में ये क्या कुछ है? क्योंकि बाजू के देखेंगे अगर हम मैनपुरी जाते हैं, मैनपुरी की सड़कों का बहुत शानदार हाल है। हम और अलग अलग जिलों से जाते हैं, जुड़े हुए जिले जाते हैं, कन्नौज जाते हैं, वहां भी ठीक है। फर्रुखाबाद इतना बदनसीब क्यों है कि यहाँ पर विकास के नाम पर कुछ भी देखने को नहीं मिलता?
अभी तक जो हुआ वो अलग बात थी। भारतीय जनता पार्टी की सरकार बनी है, अगर आपको जानकारी हो, फर्रुखाबाद में पहला टेक्सटाइल पार्क बनने जा रहा है, उसके लिए जगह सरकार के द्वारा सुनिश्चित कर ली गई है और उसके जो बजट भी उसके लिए पास हो चुका। आगे
महाराज गंगा एक्सप्रेस वे तो छटक के इधर से उधर चला गया।
अभी फैक्ट्री और उसकी बात हुई थी ना रोजगार के लिए, उसके लिए मैं बता रहा हूँ। और गंगा एक्सप्रेस वे की बात है, जिनको जानकारी ना हो जानकारी करें, जिनको नहीं मालूम हो जाने। एक आ, कोई
नहीं, गंगा एक्सप्रेस वे को लेकर बता रहे हैं कि क्यों नहीं आ रहा है, एक मिनट सुन लीजिए। हाँ,
गंगा एक्सप्रेस वे के बारे में मैं बताना चाहता हूँ कि जैसे कोई भी चीज़ जब बनती है, कोई भी पुल का निर्माण होता है, कोई भी रेलवे लाइन लगती है,
बहुत टेक्निकल बात बताइएगा, बहुत ज्यादा साइंटिफिक। हाँ,
कई टेक्निकल चीज़ें होती हैं जिसपे प्रदूषण नियंत्रण बोर्ड होता है वो भी देखता है, रेलवे का भी देखना है, रोडवेज का भी देखना है, सबको देखा जाता है। तो जो ये एक्सप्रेस वे वगैरह इनका निर्माण होता है तो इसमें एनजीटी होती है, एनजीटी की गाइडलाइन के अकॉर्डिंग ही वो पाता है। फर्रुखाबाद की एक समस्या है कि गंगा और राम गंगा दोनों पास में गुजरती हैं, तो यदि गंगा और राम गंगा के
तो उससे पहले, फिर उससे पहले, ठीक है ठीक है, सारी समस्याएं हैं,
एनजीटी की गाइडलाइन के अकॉर्डिंग जो है वो बनने में दिक्कत थी, इसलिए इसको आगे बढ़ाया गया।
ठीक है, सारी समस्याएं हैं, लेकिन उससे पहले विधायक जी बाकायदा पोस्टर में अपनी फोटो लगा के फिर क्यों ये रूट मैप दिखाते थे जो फर्रुखाबाद से होकर निकलता था?
फर्रुखाबाद से होकर नहीं, फर्रुखाबाद के पास से होकर गुजर रहा है, फर्रुखाबाद के अंदर से होकर नहीं निकला। एनजीटी की गाइड, अगर बाढ़ बाढ़ की हमको हमको पब्लिक की बाढ़ की समस्या को भी देखना है और एनजीटी की गाइडलाइन भी देखनी है।
ठीक है, तो फर्रुखाबाद दरअसल ऐसा बदनसीब जिला है, फर्रुखाबाद ऐसा बदनसीब जिला है कि यहाँ से देर सवेर एक उम्मीद जगी थी कि एक्सप्रेस वे निकलेगा, उस एक्सप्रेस वे में भी आप कह रहे हैं कि एनजीटी ने मना ही कर दी। जी, काफी देर से आप पीछे बैठे हो, कुछ कहना चाह रहे हैं? हाँ
जब सांसद जी आज के चौराहे पर रहते हैं, अपनी सड़क स्वयं नहीं बनवा सकते हैं तो जनता की क्या सड़क बना सकते हैं, ये बताओ।
ठीक है, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, ठीक है। सांसद जी खुद रहते हैं, अपनी सड़क नहीं बनवा पाते तो क्या बनवाएंगे? आपसे मेरा एक सवाल है कि आपके एक बहुत बड़े नेता कांग्रेस के, जो कि केंद्र में बड़े बड़े पदों पर रहे, कानून मंत्री भी रहे, सलमान खुर्शीद साहब की मैं बात कर रहा हूं, उनके होने के बावजूद कांग्रेस का फर्रुखाबाद में वो वर्चस्व दिखाई क्यों नहीं देता?
देखिए, वर्चस्व कीजिए, जितना भी फर्रुखाबाद में आज तक विकास हुआ है वो हमारी सरकार में हुआ है।
मतलब आपका कहना है कि आपके बाद किसी ने विकास कराया ही नहीं।
बताइए कौन सा विकास बढ़ा है, बताइए। हमारा
इन्होंने तो पूरा पूर्ण विराम ही लगा दिया विजय जी। ये कह रहे हैं कि इनकी सरकार थी जो दशक पहले थी, दशकों पहले, वो वहां तक ही विकास हुआ, उसके बाद कोई विकास हुआ ही नहीं।
बिल्कुल कोई भी उद्योग लगा हो बताइए आप, कहीं पर भी लगा हो, जितना भी उद्योग।
आखिरी बार कब थे आप सरकार में?
हम्म?
आखिरी बार कब थे सरकार में?
अब बीजेपी के लिए तो बहुत समय हो गया है, बत्तीस साल तीस साल पहले थे।
बीस साल पहले थे। तो ठीक है, तो ठीक है। तो हमारे कांग्रेस के सम्मानित नेताजी का कहना है कि जब हम थे तभी तक विकास हुआ, उसके बाद विकास की जो गंगा थी वहीं ठहर गई, वहीं रुक गई, और इसको दो दशक बता रहे हैं कि हो चुका है। तो दो दशक से कोई विकास नहीं, तीन दशक, तीन दशक से कोई विकास नहीं हुआ। आज जो फर्रुखाबाद की जनता है वो अस्सी के दशक में जी रही है। ठीक है,
देखिए, कांग्रेस और भाजपा दोनों एक ही जो है पहलू के दो रूप हैं। दोनों को अगर फर्रुखाबाद की बात करें तो वास्तव में आपने ठीक बात उठाई है कि बहुत बड़े नेता जो कैबिनेट मंत्री रहे हैं और फर्रुखाबाद की एक बड़ी समस्या है, फर्रुखाबाद में आलू के ऊपर सारी अर्थव्यवस्था फर्रुखाबाद की टिकी रहती है। यहाँ बहुत आवश्यक है कि आलू का एक प्लांट लगना चाहिए। कांग्रेस में भी यही हाल रहा कि जो इनके मंत्री जी थे वो कई बार हवाई जहाज से लोगों को लेकर आए और मुहूर्त भी किया कि अब यहाँ प्लांट लगने वाला है, वो आज तक नहीं कभी लगा। वो मुहूर्त होने के बाद वो प्लांट ही गायब हो गया। जमीन।
ठीक है, कोई काम नहीं, ठीक है, जनता से कुछ बात कर ले। हाँ
एक जो बन रहे हैं क्रॉसिंग पे पुल जो बन रहे हैं, फिर समाजवादी सरकार के मंजूर है, जहाँ पूरे नहीं कराए पाए रहे जो लोग। और गैया गाय की इतनी दिक्कत है, इतनी खाद की दिक्कत है, इतनी बिजली की समस्या है। कांग्रेस सरकार में जब हम ट्यूबवेल लगाए, किसान आदमी है, बिजली को बिल जो सात सौ रुपया हम दे रहे थे, जहाँ उनतीस सौ रुपया दे रहे हैं, जितने पूछ ले हो
भैया बिजली इसमें कितनी आ रही बिजली आप बताइए।
ठीक है,
ना के बराबर, तब तब भी उतनी तब भी उतनी ही आ रही थी, तब भी उतनी ही आ रही थी बिजली, तब भी उतनी सात सौ दे रहे थे, उनतीस सौ दे रहे हैं।
बिजली पर्याप्त मात्रा हमारे पहले बिजली सिर्फ एक घंटा के लिए दी जाती थी और प्राइवेट।
ट्यूबवेल तो उतना ही चलाए रहे।
और दूसरी बात, एक तो जो प्राइवेट दे दिया ना, वो ठेकेदार आते हैं, वो पकड़ लेते हैं, फिर वो पैसा लेके और छोड़ देते हैं।
बेचने बेचने के सिवा कुछ
हाँ, प्राइवेट दे दिया। हाँ
भाई साहब ठेकेदार सब प्राइवेट आ रहे हैं यहाँ पे।
नहीं किया है। अरे चुप रहो। गाय से इतनी समस्या है, सब किसान भाई खड़े हैं, पूछ लो, इतनी समस्या किसी सरकार में नहीं हुई इतने। और डीजल डीजल पेट्रोल बात करो, इन लोगों ने देखो नहीं बोलिए, खाली जय श्री राम जानते हैं, बस कुछ नहीं जानते।
जी, ये बीजेपी के, बीजेपी के हमारे मंडल अध्यक्ष साहब, मंडल अध्यक्ष ही है,
पूछ ले भैया, डीजल पेट्रोल पूछ लो मैं
हाँ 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 हाँ।
ठीक है। तो मंडल अध्यक्ष जो है ये तो कह रहे हैं कि बिजली देखो भाई, बिजली कितनी आ रही है,
और एक मिनट एक मिनट मेरी सुन लो। अबे अबे थोड़े दिन पहले कह रहे थे कि पेट्रोल के रेट मेरे हाथ में नहीं है, जहाँ उपचुनाव में आ रहे तुरंत दस रुपया गिर गया, इनके हाथ में आई घटाई, इनके हाथ में बढ़ाई, इनके हाथ में नहीं तो। अबे उपचुनाव में आ रहे हैं, अबे दस घट गए, खाली उपचुनाव आ रहे हैं। अबे कह रहे थे मेरे हाथ में नहीं, अंतर्राष्ट्रीय बाजार से बढ़ रही पेट्रोल।
तो आपके हाथ में वोट की ताकत है।
नहीं, हमारे हाथ में, हम बीजेपी नेता की बात कर रहे हैं, बीजेपी कह रही थी कि पेट्रोल बढ़ रहे, मेरे हाथ में नहीं, अंतर्राष्ट्रीय बाजारों से बढ़ रहा। उपचुनाव अभी परसों नरसों आ रहे हैं तो तुरंत दस रुपए गिरे, तुरंत हाथ में हो गया, तुरंत हाथ में हो गया इनके।
अच्छा, एक चीज और जानना चाहेंगे, फर्रुखाबाद की जो जनता है यहाँ पर सबसे प्रमुख मुद्दे क्या हैं आप लोगों के लिए? ये मैं किसी रैंडम पर्सन से जानना चाहूंगा। हाँ,
है गाय।
गाय
गाय की इतनी बड़ी समस्या है कि किसान ना घर पर सोई पाई रहो।
खाद की,
गाय की खाद की,
खाद की इस बार पूछ लो, अगर किसी खाद में आलू नहीं गड़ पाए रहे खाद।
यहाँ पे भाजपा के चार विधायक हैं, एक सांसद है, सब सो रहे हैं सिर्फ किस लिए?
पंद्रह सौ रुपया की मिल रही है, बारह सौ की खाद पंद्रह सौ रुपया।
मोदी के नाम।
ठीक है, ये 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 देखिए, ये देखिए, ठीक है, ठीक है, ये काफी शर्मनाक बात है कि चार विधायक, ये खुद बोल रहे हैं, कह रहे हैं कि चार विधायक हैं, एक सांसद हैं, और किसान कह रहा है कि उसे खाद नहीं मिल पा रही। सब सत्ता में है। यहाँ तो फर्रुखाबाद का तो फर्रुखाबाद का चार विधायक हैं, एक ही पार्टी से हैं, चौमुखी विकास होना चाहिए था, चौमुखी विकास होना चाहिए था, लेकिन इसके बावजूद खाद मिलने के लिए भी लोगों को परेशान होना पड़ रहा है।
मैं बताना चाहूँगा, जब एक, एक समय, ठीक है, एक समय में एक आदमी कहीं बैठा है और उसे खाद बांटनी है और अब वहां पे सौ लोग एक साथ खाद लेना चाहेंगे तो कैसे मिल जाएगी? खाद सबको मिल रही है, एक एक करके मिल रही है। क्यों
ठीक है, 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 ठीक है। ये कह रहे हैं कि एक जगह दस लोगों को खाद मिल रही है, सौ लोग एक साथ पहुंच जाएंगे तो कैसे मिलेगी? तो ये कौन सा जवाब है आपका? ये कौन सा जवाब है? आप जब वोट लेने जाते हैं तो कहते हैं कि दस लोग वोट दो, सौ लोग एक साथ मत दे दो कहीं, कहा आपने कभी?
खाद वोट भी लिया जाता है तो वोट भी लाइन में, वोट भी जब लिया जाता है तो वोट भी लाइन लग के एक एक ही व्यक्ति जाता है। और जब यहाँ पे व्यवस्था फैला के एक जगह चले जाए, मेरे साथ के इन्हीं के गाँव,
तो इसके लिए कौन जिन-, इसके लिए कौन जिम्मेदार है? जनता, जनता
इसी गांव के लोगों को के बारे में जानता हूँ, जो मेरे मित्रों कई लोग मिलने वाले हैं वो, और उनको स्वयं खाद मिली है, उनको खाद।
को। ठीक है, ठीक है, ये कह रहे हैं, ये कह रहे हैं, ये कह रहे हैं, ठीक है, आप, आप एक, एक मिनट, एक मिनट, एक मिनट, एक, एक मिनट, एक मिनट, एक मिनट, एक मिनट, एक मिनट, एक मिनट, ये कह रहे हैं, ये कह रहे हैं कि जो मेरे मित्र हैं, जिनको मैं जानता हूं, उनको स्वयं खाद मिली है, बाकी जनता कुछ नहीं। हाँ,
एक सेकंड, एक सेकंड, एक सेकंड शांत रहो भाई साहब। यहाँ पर जो विधायक लोग हैं ना, एक लोगों को चाय नहीं
एक चीज याद आई, जब सबसे पहले मैं आपसे बातचीत करने आया था, आपने कहा मैं कुछ नहीं कहूंगा वरना ये मेरे ऊपर यूएपीए लगा देंगे, और उसके बाद से आप लगातार बोले ही जा रहे हैं।
नहीं नहीं, मैं पार्टी के लिए नहीं बोल रहा हूँ। हमारे जो विधायक साहब हैं, एक लोगों को चाय पीने से फुर्सत नहीं है। वो सुबह उठते हैं और लोगों के साथ चाय पीते हैं, लेकिन गड्ढे छोड़ के जाते हैं वो मेजर साहब, ठीक है।
नाम भी बताओ उनको ना।
और सांसद साहब की तो आप बात ही छोड़ दो, वो अपनी फटी सिल नहीं पाते हैं तो जनता क्या सिलेंगे, ठीक है।
चलिए ठीक है, ये शब्द नहीं प्रयोग करेंगे, ठीक है, बाकी चीजों पर ध्यान देंगे, ठीक है। कांग्रेस पर दोबारा आते हैं। आपने एक बड़ा ही, एक मिनट, एक मिनट, आपने एक बड़ा ही ऐतिहासिक बयान दे दिया। आपने कहा कि फर्रुखाबाद का आपकी जब आखिरी बार सरकार रही थी उसके बाद से कोई विकास हुआ ही नहीं।
इसके पीछे प्रदेश सरकार जिम्मेदार थी या स्थानीय नेता जिम्मेदार थे? आप किनको जिम्मेदार मान रहे हैं?
के जगह दोनों लोग जिम्मेदार थे, स्थानीय नेता भी थे, सरकार भी थी, दोनों आदमी। जब स्थानीय नेता सरकार के पास वो लेके ही नहीं जाएगा, ईमानदारी की बात ये होती है, जब स्थानीय नेता जब सरकार में पहुंचता है, मुख्यमंत्री
आपके ही बाजू में समाजवादी पार्टी के नेताजी बैठे हुए हैं, आप कह रहे हैं कि जब इनकी सरकार रही तब भी विकास का कोई काम शून्य रहा।
तब विकास गिने चुने जगह पर रहा हुआ है, लेकिन फर्रुखाबाद
आपने शून्य की बात की थी पहले, शून्य रहा।
फर्रुखाबाद में फर्रुखाबाद में तो नहीं हुआ ना, फर्रुखाबाद में तो नहीं हुआ
इस पर आप जरा जवाब देने जवाब दीजिएगा जरा।
ये मैंने पहले भी बताया कि अगर फर्रुखाबाद छोड़िए uttar pradesh में, और ये सब जानते हो, मेरी समझ में जो पब्लिक यहाँ खड़ी है वो सब आपको बता रही है कि कितना बीजेपी से परेशान है और समाजवादी पार्टी में अगर राष्ट्रीय अखिलेश यादव जी के नारे लग रहे हैं तो इस बात पे खाली मूली नहीं लग रहे हैं, ये कहीं ना कहीं उन्होंने काम किया है तभी ये नारे लोग नौजवान लगा रहे हैं, क्योंकि नौजवान जानता है कि अगर कोई उनका भला कर सकता है तो सिर्फ जो है श्री अखिलेश यादव जी। और सुन लीजिए आप कि योगी जी की जो है पूरा का, अब तो उन्हें कम से कम समझना चाहिए कि आज किसान इतना परेशान है, गाय से परेशान है, खाद से परेशान है, पेट्रोल डीजल से परेशान है, नौजवान रोजगार से परेशान है, कम से कम दो ही तीन महीने में कुछ जाना तो उनको है ही, कुछ दो तीन महीने में ही कुछ काम कर दें, क्योंकि
तो इनकी जो ये जो भ्रम की दिशा में बैठे हुए हैं आपके बाजू में, इनका भ्रम कैसे दूर होगा? ये तो आज भी उसी भ्रम के साथ है कि हमारी सरकार तक ही विकास होता रहा, उसके बाद विकास की जो नैया थी वो डूब गई।
<laughs> ये तो भ्रम में रहेंगे। और इनके पास देखिए, मैंने आपको पहले ही कहा कि कांग्रेस जो है, कांग्रेस ने कभी पहले भी कोई काम नहीं किया, कांग्रेस ने भी इस देश को गुमराह करने का काम किया है, और कांग्रेस भी जो है, कभी कांग्रेस ने भी किसी को मध्यम वर्ग को उठाने का काम नहीं किया।
जनता की।
चलिए ठीक है, इस पर भी बातचीत करेंगे। ठीक है, और क्या कुछ कहना चाहता है और कोई जो कहना चाहता? हाँ,
भारतीय जनता पार्टी ने जो विकास के नाम पे बात चल रही है, 2017 से पहले विकास किया गया और छोटे व्यक्ति से योजना जो पहुंचाई, जो पहले सरकारों में योजना छोटे
मुझे लग रहा है कि सारी योजनाओं का लाभ सिर्फ आप ही को मिल गया है।
नहीं, योजना मुझे कोई नहीं मिली, मेरे नहीं
भैया जो पदाधिकारी है बीजेपी के, पदाधिकारी है जो बीजेपी के।
मैं बता रहा हूँ, यहाँ जितने भी यहाँ जितने व्यक्ति खड़े हुए हैं इसमें 70-80% बस सबके पास योजनाएं होंगी।
नहीं, मैंने मैंने परिचय करा दिया था।
मुझे किसी शौचालय नहीं मिला, किसी सम्मान निधि सम्मान निधि नहीं मिली कि, और नहीं आप लोग बता रहे किसी,
ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है, चलिए ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है
पाँच किलो राशन के भैया अपने बीजेपी सरकार में पाँच किलो राशन मिल रहा है प्रति व्यक्ति, जो पाँच किलो राशन से एक महीना काम चला ही लिए हैं।
एक महीना कटिए पूछो,
ठीक है।
अरे कुछ ना कुछ तो मिला आपके सरकार में।
अच्छा ठीक है, पांच किलो राशन में दो चार दिन, दो चार दिन तो
पंद्रह किलो मिल लो तो पंद्रह किलो सपा सरकार अब कोई कोई राशन राशन चाहिए सरकार के चालू नहीं।
चार दिन चलाए उसके बाद भूखे।
कोटे पूरे उठ जाते थे पहले।
चलिए ठीक है, चलिए ठीक है, चलिए ठीक है, चलिए ठीक है, चलिए ठीक है। एक एक लाख लास्ट लास्ट कमेंट लूंगा जो कुछ कहना चाहते हो। हाँ
एक सवाल सर, ये हमारे बीजेपी के हैं, पहले इनसे सुनिए, किसान आदमी है पहले।
आपके फिर ठीक है।
पहले सरकार में पाँच सौ रुपया में थाने चौकी में केस निपट जातो। आज हाँ अब अब पंद्रह हजार रुपया थानेदार मांगत केस निपटे पे
बड़ी विचित्र बात, बड़ी विचित्र बात, बड़ी विचित्र बात, बड़ी विचित्र बात, बड़ी विचित्र बात इन्होंने बोली। इस पर तो मैं दोनों लोगों से, आप दोनों से बातचीत करना चाहूंगा। इनका कहना है कि पहले थाने चौकियों में कोई भी केस था पांच हजार रुपया थानेदार को देकर निपट जाता था, अब पांच सौ रुपया, पांच सौ रुपया, अब पंद्रह हजार रुपया लग रहे हैं। तो ये करप्शन की कौन सी लीला है, ये भ्रष्टाचार की कौन सी लीला है? ठीक है, ये कह रहे हैं कि पहले थानेदार को पांच सौ का चिप्पा देते थे, मामला निपट गया, अब पंद्रह हजार लग रहे हैं।
अब पहले तो आप इतने बुजुर्ग हैं, इनको ये सोचना चाहिए कि ये कौन से ऐसे गलत काम कर रहे थे कि इनको थानेदार को जाके पैसे देने पड़ते थे। ठीक है, देने पड़ते थे, तो आप किसके समर्थक और किसकी बताना चाहते हैं? हमसे पहले समाजवादी पार्टी।
एक चीज और, एक चीज और जानना चाहेंगे, एक चीज और जानना चाहेंगे, नहीं रुकिए, एक मिनट, एक चीज और जानना चाहेंगे। आपने कहा कि पहले थानों में पांच सौ रुपए देते थे, मामला निपटवा देते थे, अब पंद्रह हजार लग रहे हैं, तो ऐसे काम हुए ही क्यों कि आपको पांच सौ पंद्रह हजार के चक्कर में पड़ना पड़ा?
गांव में जुआ जंगल अब लड़ाई झगड़ा तो होता है।
अच्छा चलिए, विचित्र बात, ठीक है, नहीं नहीं ठीक है, चलिए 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 ठीक है। ऐसी चीजों को बढ़ावा ना तो किसी भी स्तर पर दिया जा सकता है ना दिया जाएगा, ठीक है, उस पर बातचीत करेंगे।
भूल गए घर पर, अगर घर पर डीएल हेलमेट भूल गए बाई चांस तो क्या तुरंत चालान कर दोगे? तुरंत।
नहीं, ये देखिए, ये सुरक्षा की दृष्टि से मामले होते हैं, इस पर जनता के भी हित छिपे हुए होते हैं, इन पर चर्चा अलग विषय पर। हाँ
ऑनलाइन है, ऑनलाइन है सब कुछ, आप गाड़ी का नंबर डालिए, सारा निकल ही आएगा।
हाँ
ये सब पहले मुद्दे हैं। यहाँ सबसे ज्यादा आलू होता है फर्रुखाबाद में, स्टेट में या पूरे इंडिया में सभी जानते हैं। यहाँ पे चिप्स फैक्ट्री होनी चाहिए।
बिल्कुल होनी चाहिए। हाँ,
मुद्दे नहीं हो रहे, जुआ खेल कटिया खेल, वहाँ क्यों जाओ जुआ।
तो इसको कौन उठाएगा? जनता ही तो बात रखेगी इस पर।
तो इस चीज के लिए हमारी बीजेपी बैठे अपना अपना दल के बैठे हुए हैं।
नहीं, ये मैंने ये मैंने ये मैंने ये मैंने बातचीत अभी विजय यादव जी से भी की थी। यही मैं कहना चाहता हूँ, फर्रुखाबाद जब संसाधनों में परिपूर्ण है, इतना आलू उगता है, सब कुछ है, तो ये सब उद्योग क्यों नहीं यहाँ पर, इसको बढ़ाने के लिए क्यों कुछ काम नहीं किया?
टेक्सटाइल पार्क लगा जिस फैक्ट्री के लिए माननीय सांसद जी के के द्वारा प्रधानमंत्री जी को चिट्ठी लिखी गई थी और उसकी भी कार्य योजना
विजय यादव जी कह रहे हैं कि वो चलता ही जा रहा है, हो नहीं रहा है।
कार्य योजना चल रही है और जरूर बनेगा, जरूर बनेगा, ये मेरा दावा है। और आप देखिएगा भारतीय जनता पार्टी की एक बार पुनः सरकार बनेगी और आगे आने
ठीक है, लास्ट लास्ट, ठीक है, ठीक है, चलिए, ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है, बिल्कुल लास्ट लास्ट कमेंट लूंगा सभी लोगों से और बहुत ज्यादा जिम्मेदारी के साथ जवाब दीजिएगा। सबसे पहले तो आपसे विजय यादव जी पूछना चाहूंगा, एक बहुत ही एक बहुत ही अच्छी चीज रही, एक बहुत अच्छा सवाल उन्होंने किया। उन्होंने कहा कि बाकी मुद्दे जो हैं वो हर जगह चल रहे हैं, लेकिन फर्रुखाबाद में जब इतना आलू होता है तो चिप्स की फैक्ट्री क्यों नहीं है? फर्रुखाबाद में जब तमाम चीजें हैं, संसाधन है, तो यहाँ पर काम क्यों नहीं होता? मैनपुरी है, वहाँ विकास हो रहा है, कन्नौज है, वहाँ काम चल रहा है, फर्रुखाबाद में काम क्यों नहीं दिख रहा, डेवलपमेंट क्यों नहीं हो रहा है? ये कहाँ जो है, कहाँ सुई अटकी हुई है?
देखिए, इस बार भी, भी जब राष्ट्रीय अध्यक्ष जी आए थे तो उनके सामने लोगों ने ये बात उठाई थी और वो यहाँ कह के गए कि सरकार बनेगी तो सबसे पहले यहाँ
शाम का वक्त है, महफिल सजी हुई है, मदिरा पान का सेवन हो चुका है, सब कुछ ठीक है, लेकिन अभी रुकिए, अभी रुकिए, अभी थोड़ा रुकिए, अभी थोड़ा रुकिए, ठहरिए, ठहरिए। हाँ।
राष्ट्रीय अध्यक्ष जी जब आए थे, अभी पिछली बार जब यहाँ पर आए थे तो लोगों ने ये आलू का मुद्दा उठाया था और आप यकीन मानिए कि दोबारा अगर सरकार बन गई होती तो अब तक यहाँ फर्रुखाबाद में कोई आलू का प्लांट लग चुका होता और आलू जो है, आलू अच्छी खासी खपत आलू की उस प्लांट में हो रही होती। और अभी अगर सरकार दोबारा बनी तो आप निश्चित मान लीजिए कि फर्रुखाबाद में कोई प्लांट लगाया जाएगा और उसके लिए अच्छा बड़ा प्लांट लगाया जैसे जिससे आलू का जो है खपत हो सके सही से।
ठीक है, चलिए, तो विजय यादव जी कह रहे हैं कि फर्रुखाबाद में अगर समाजवादी पार्टी की सरकार आती है तो आलू की फैक्ट्री के लिए प्लांट वगैरह लगाया जाएगा, तो ये बात जो है कह रहे हैं मंच से। आपके पास क्या है फर्रुखाबाद के लिए पिटारे में?
फर्रुखाबाद के लिए हम जो लोग स्थानीय का सॉरी जिस समय
बात अटक गई तो सरकार अटक जाएगी, बात नहीं आपको बता पा रहे हैं कि क्या करना है आपको फर्रुखाबाद के लिए। हाँ,
फर्रुखाबाद सबसे पहले तो आलू से रिलेटेड एक बड़ा कारखाना लगेगा जिसमें कम से कम दस हज़ार लोगों को रोज़गार मिले। दूसरा, फर्रुखाबाद की रोडों को और फर्रुखाबाद को मेन रोडों से हंड्रेड परसेंट जोड़ा जाएगा, जिससे फर्रुखाबाद के विकास को गति मिले।
कनेक्टिविटी मजबूत हो, ठीक है, आप ये कहना चाह रहे हैं, ठीक है। आपके पास आएंगे अपना दल के पास, अपना दल के पास क्या कुछ है, क्या कुछ है? हाँ,
हमारे पास ये है कि शिक्षा के क्षेत्र में जो अभी तक सपा सरकार में रहा, सुकेंद्र प्रणाली लई, नकल से पास होते थे, लिस्ट बना के आती थी, उस वो लगते थे। आज जो है योग्यता के आधार पर भर्तियां हो रही, जो योग्य नहीं है वो भर्ती नहीं हो।
वो कह रहे हैं कि वो वो कह रहे हैं भर्तियां ही नहीं हो रही,
ठीक
वो कह रहे हैं भर्ती नहीं हो रही।
नहीं नहीं, योग्यता पे आधार भर्ती हो रही, कहाँ भर्ती नहीं हो रही है बता दें।
नहीं देखिए, भर्तियों को लेकर भर्तियों को लेकर भर्तियों को लेकर एक मत है कि सरकारों को चाहिए, नहीं एक मेरा सुझाव है, एक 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 मेरा सुझाव है, एक सजेशन है, आप सरकार के साथ हैं, सरकार को एक सजेशन दीजिएगा कि भर्ती की प्रक्रिया परीक्षा से लेकर भर्ती होने तक इसको एक फ्रेम में बांटा जाए, एक टाइम समय में बांटा जाए। 18 महीने में परीक्षा से लेकर पूरी जो भर्ती प्रक्रिया पूरी कंप्लीट होनी चाहिए 18 महीने में। आप परीक्षा करा रहे हैं, परीक्षा करा रहे हैं 2 साल पहले, 4 साल तक वो बैठा हुआ है कि उसकी भर्ती कब होगी, तो ये सब सिस्टम सही नहीं है। ठीक है, आप ठीक है,
एक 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 मिनट, भर्तियां भी हो रही हैं और ये कोविड काल, ये महामारी बताइए पचासों साल में अगर आई हो ऐसी महामारी किसी सरकार में हो तो बताएं, किसी सरकार में आई हो बताएं, आदमी का जीना बचना बेहाल हो गया। ये ये इस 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 ये कोविड काल को बाहर निकालना ये भी बहुत बड़ी उपलब्धि है।
ठीक है, इसको भी आप उपलब्धि मान रहे हैं, ठीक है। आप बताइए, आप बीजेपी जो है, आपने 4.5 साल में जो कुछ किया किया, लेकिन जनता जो है दरअसल देखिए सवाल तो होते हैं, जनता जो है सवाल कर रही है कि भैया आप दीपोत्सव की बात कर रहे हैं, यहाँ घर में दिया जलाने के लिए पैसा नहीं क्योंकि सरसों का तेल बहुत महंगा है, ठीक है। आप कह रहे हैं कि हमने बहुत बड़े बड़े हाईवे बना दिए, यहाँ देखो वहाँ देखो, फर्रुखाबाद का क्या हाल है इसको आप भी भली भांति जानते हैं, मैं भी जानता हूँ। अब जिस ननकू या किसी के पास भी, अब सुनील के पास या विकास के पास या किसी के पास या विकास जी के पास या आपके पास अगर तेल डलाने का पैसा नहीं है तो क्या वो घर से निकलेगा, क्या सड़क पे जाएगा? ठीक है। चौथी बात, युवा कह रहा है कि भैया रोजगार नहीं है उसके पास। अब रोजगार नहीं है, इसको आप एज के फैक्टर से अगर बांटेंगे तो सरासर गलत है। इसके बाद किसान कह रहा है कि हमें खाद नहीं मिल रही, ठीक है। इसके बाद कोविड काल था, पूरी दुनिया इससे जूझी, हम लोग इससे बाहर आए, ठीक है। लेकिन जो महंगाई, बेरोजगारी, जो तमाम मुद्दों को लेकर जो त्राही त्राही मची हुई है, इस महामारी से निकालने के लिए बीजेपी के पास कुछ बचा कुचा है या नहीं है?
मैं बताना चाहूँगा जो समस्याएं लोगों ने रखी हैं, सबका अपना मत है और जनता जनार्दन है, उनका अपना जो समस्याएं है वो समस्याएं रख सकते हैं। लेकिन मैं बताना चाहता हूं कि
समस्या अगर ज्यादा रख दी तो वोट में कमी आ जाएगी।
मैं बताना चाहता हूं कि समस्याएं लोग रख रहे हैं भाई, कोई किसी मत का है, कोई किसी मत का है, कोई किसी को वोट देना चाहता है, कोई किसी को वोट देना चाहता है, ये आपका स्वतंत्रता का अधिकार है। लेकिन मैं पूछना चाहता हूं इसी जनता से कि कोई कह दे, और मैं कहूँगा कि शपथ खा के इसको कहना पड़ेगा कि भारतीय जनता पार्टी माननीय योगी जी और मोदी जी की सरकार की जो महत्वाकांक्षी योजनाएं हैं, तमाम योजनाएं, प्लीज़ मेरी बात सुनिएगा आप, इतनी तमाम योजनाएं, उस योजना में से किस प्रत्येक व्यक्ति किसी न किसी एक योजना से लाभान्वित है, चाहे वो शौचालय की योजना हो, चाहे जिला योजना की योजना हो, चाहे स्वनिधि योजना हो, चाहे मुद्रा लोन योजना हो, चाहे किसान सम्मान निधि योजना हो, ऐसी तमाम महत्वाकांक्षी योजना है जिनसे कोई ना कोई व्यक्ति किसी न किसी स्तर से प्रत्येक व्यक्ति को लाभान्वित किया गया है कोरोना काल से। और ये लोग राशन की जो कह रहे हैं, जिनको लगता है कि मोदी जी योगी जी पब्लिक के लिए राशन गलत दे रहे हैं, जिनकी राशन से पूर्ति नहीं करती है पड़ती है, मैं उनसे निवेदन करता हूं, मैं उनसे निवेदन करता हूं कि आप एक चिट्ठी लेकर डीएम को और डीएसओ को लिख दीजिए कि मुझे राशन नहीं चाहिए। आप प्रति व्यक्ति के हिसाब से पाँच किलो राशन मिल रहा है और महीने में दो दो बार राशन दिया गया है, आपकी इससे भी पूर्ति नहीं पड़ती है।
अरे श्रीमान
आप परमानेंट क्या बैसाखियों पे, आप परमानेंट बैसाखी पे चलना चाहते हैं?
ठीक है,
और मुझे बताइए कि आपने सरकार की किस महत्वाकांक्षी योजना का लाभ नहीं लिया है? आप एफिडेविट दे दीजिए मुझे कोई योजना का लाभ नहीं।
ठीक है, ठीक है, ठीक है। देखिए आप बीजेपी के बीजेपी के बीजेपी के हमारे साथी ने कहा कि आप डीएम ऑफिस चले जाइए। अरे भाई ये अगर कोतवाली भी चले जाएं तो दरोगा इन्हें डांट डपट के भगा देता वहां से। क्या डीएम ऑफिस जाएंगे, क्या एसएसपी कार्यालय जाएंगे, उस चीज को समझिए आप।
मैं जा, मैं जाने के लिए नहीं कह रहा हूँ, मेरा कहने का मतलब ये है कि जिस व्यक्ति को यह लग रहा है कि राशन से मेरी पूर्ति नहीं पड़ रही है,
अच्छा ये बताइएगा, आपसे आपसे पूछ रहा हूँ, कभी नहीं, एक मिनट, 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 हाँ
राशन में मिलता है, लोग राशन बेच देते हैं और पौआ पौआ पीते हैं, तो कहाँ से पूर्ति हो पाएगी?
बताइए। चलिए ठीक है, चलिए ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है। क्या कह रहे हैं, क्या कह रहे हैं?
पाँच किलो में के भैया की पूर्ति पड़ी है भाई, भैया बता राशन मिल लो पाँच किलो।
तो भैया कह रहे हैं कि डीएम ऑफिस जाके लेटर दे आओ।
अरे जामे तो भैया इनमें
कहीं भ्रमण किया है, जो जो बोल रहे हैं कि राशन की, वो देखो उसके जो।
ठीक है, चलिए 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 ठीक है, तो ठीक है, ठीक है, ठीक है। तो आज हम लोग फर्रुखाबाद में मौजूद थे। फर्रुखाबाद की फर्रुखाबाद की सदर विधानसभा क्षेत्र था। या हमारे साथ या
नहीं, लखीमपुर में किसानों के ऊपर पूरी जीप चढ़ाई दी, बाबा तू शब्द पूछ लो कैसे चढ़ाई दी।
दो शब्द नहीं चार शब्द बोल देंगे, ठीक है, चलिए उस पर भी चर्चा हो चुकी है, ठीक है। तो फर्रुखाबाद की सदर विधानसभा क्षेत्र में हम लोग मौजूद थे, यहाँ तमाम लोगों से बातचीत की और इसके साथ ही साथ नेतागण जो थे उन्होंने बड़ी शानदार तरीके से अपने जवाब दिए, अपने मतों को रखा। आप सभी का कार्यक्रम में शामिल होने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत बहुत आपका आभार रहेगा। इसके साथ ही जो जनता हमारे साथ मौजूद थी इन सभी का भी बहुत बहुत शुक्रिया कार्यक्रम में शामिल होने के लिए। एक बार सभी के लिए ताली हो जाए। इससे पहले कार्यक्रम का हम समापन करेंगे।
तो देश और दुनिया की बाकी तमाम खबरों को देखने के लिए आप बने रहिएगा News World India के साथ। धन्यवाद। अगला जो मुद्दा होगा वो गंगा एक्सप्रेसवे से संबंधित होगा।
भारतीय जनता पार्टी में सबका साथ सबका विकास और सबका विश्वास के हिसाब से काम किया गया।
इतनी सपा सरकार में नौकरियां मिली हैं, अगर भाजपा सरकार अगर इतनी नौकरियां मिली हैं तो बताएं।
सरकार में लग रहा है आपको कि वैकेंसी हो रही है, रोजगार मिल रहा है?
साढ़े चार लाख नौकरियां दी गई हैं अभी तक।
भाजपा सरकार सिर्फ बलात्कार, बेरोजगारी और सिर्फ लूट घसोट है और कुछ भी नहीं है।
जनता को भी तो थोड़ा जागरूक होना पड़ेगा। आप कह रहे हैं कि प्रधान कौन है हमें मालूम नहीं है। नौकरियां जो है, रोजगार दरअसल पूरी तरीके से दम तोड़ चुका है, लंगड़ा हो चुका है। अरे आंकड़े तो फाइलों में बड़े गुलाबी हैं भाई साहब, उसमें क्या जाना, वहां क्या जाना, वहां क्या बातें कर रही। जमीन की बात करिए, जमीन पर दरअसल क्या हाल है, जमीन पर क्या हाल है? ठीक है, इन लोगों को नौकरी क्यों नहीं मिल पाई जो लोग कह रहे हैं कि हमें नौकरी नहीं मिली, रोजगार नहीं मिला?
लायक जो जिस लायक
अच्छा, लायक नहीं है, जनता लायक नहीं है। आप समझ लीजिए, जब वोट की बात आती है तब आप लायक हैं, लेकिन जब वोट नहीं है, जब बात खत्म, तो फिर आप नालायक।
खाद की इतनी दिक्कत है, किसान खड़े हैं पूछ, बारह सौ की खाद थी, चौदह सौ सत्तर की आ रही है।
ये सब जो सड़कें हैं इनकी जिम्मेदारी किसकी है? कहाँ हुआ काम भैया, कहाँ हुआ? मोहम्मदाबाद जाती है तो गाड़ी नाच के जाता। मनरेगा सुन के कांग्रेस वालों की आंखें चमक गई, वो कह रहे हैं कि हमारे काम कहाँ गिनवा रहे हैं आप। अपना दल के नेताजी कह रहे हैं कि 18 साल की उम्र क्रॉस कर गए और हमारी सरकार में आके जवान हो गए, अब नौकरी नहीं मिली तो हमारी गलती क्या है भैया?